Hello dear students, welcome back to the class. मैं हूं अंबिका सिंह, आपकी अपनी अकाउंट्स एजुकेटर। भाई आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं Magnet Brains पर, एक ऐसा चैनल जो आपको प्रोवाइड करता है 100% फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। यदि आप स्टूडेंट्स हैं इंग्लिश मीडियम के तो हम आपको प्रोवाइड करते हैं केजी से लेकर class 12 तक के सारे कोर्स, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में। और यदि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हो तो भी हम आपको क्लास सिक्स से लेकर class 12 तक के सारे कोर्स कवर कराते हैं, कंप्लीट कराते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में। बस आपको करना क्या है, Magnet Brains से जुड़े रहना है और फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब तो करना ही है, क्योंकि भाई हम cbse बोर्ड के कोर्स तो कवर कराते ही हैं। अलॉन्ग विद that भाई अदर स्टेट बोर्ड के कोर्सेज भी कवर कराते हैं, जैसे कि Delhi, Bihar, UP, MP, Rajasthan board. Full complete course, हर एक चीज आपको डिटेल में समझाते हैं, पूरा सिलेबस कंप्लीट कराते हैं अलॉन्ग विद प्रैक्टिकल क्वेश्चंस, क्योंकि अकाउंट्स में तो हम क्या करते हैं, प्रैक्टिकल क्वेश्चन बहुत सारे हम आपको सॉल्व कराते हैं, एमसीक्यू, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जैसे कि, या फिर most important question, complete everything हम आपको प्रोवाइड कराते हैं, कुछ भी नहीं छोड़ते, सारी चीज़ें एक्सप्लेन करते हैं टॉपिक वाइज, है ना। तो हर चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट में आपको यहाँ से प्रोवाइड की जाती है। तो बस चैनल से जुड़े रहो और डेली क्लासेस में आ जाया करो टाइम से, और लाइक शेयर कर दिया करो, आते से अपनी अपनी अटेंडेंस लगा दिया करो। जैसे ही क्लास में आ जाओ लाइक शेयर करके बिल्कुल रेडी हो जाओ। और क्योंकि अकाउंट्स की क्लास है तो बिना कॉपी पेन लिए तो बैठने की गलती करना मत, फटाफट से कॉपी पेन ले आओ। दो मिनट के अंदर, दो सेकंड के अंदर सभी की अपनी अपनी कॉपी आ जानी चाहिए, पेन आ जाना चाहिए और रेडी हो जाओ आज की क्लास के लिए, ठीक है। लाइक शेयर कर दिया, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और यदि एक चीज और बता दूं आपको, ई बुक्स या नोट्स का बेनिफिट देना है ना, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से चेक कर लेना और आप इस तरीके के बेनिफिट भी ले सकते हैं जिसमें आपको ई बुक्स और E-Notes हम लोग प्रोवाइड करते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलिए शुरू करते हैं आज की धमाकेदार क्लास को, क्योंकि आज कौन सी क्लास है भाई देख ही लिया आप लोगों ने, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन जो हमारा चल रहा है उसका आज पार्ट टू लेकर आई हूँ, ठीक है। पार्ट वन आपको ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है, यदि नहीं देखा है तो पहले वो देखो फिर पार्ट टू पर आना। आधी कहानी सुन के आधी कहानी सुनोगे तो मजा नहीं आएगा, शुरू से आखिरी तक सुनो, पहले पार्ट वन देख लेना उसके बाद पार्ट टू में आना, ओके। क्योंकि इस पूरे चैप्टर के जो कॉन्सेप्ट थे वो मैंने दोनों पार्ट्स में आधे आधे बांटे थे, शुरू के वहां पढ़ा दिए पार्ट वन में, आज आधे पार्ट वन, पार्ट टू में पढ़ाऊंगी और क्वेश्चंस भी कुछ पार्ट टू में भी सॉल्व कराए थे, ठीक है। एक I think हमने वेटेड एवरेज का एक एग्जांपल वाला क्वेश्चन देखा था, जो मैंने अपने मन से एक एग्जांपल देकर आपको क्वेश्चन कराया था, और एक हमने एवरेज वाली मेथड से देखा था, ठीक है। तो आज बेसिकली इस पार्ट में हम कुछ मेथड और आगे की डिस्कस करेंगे और उनसे रिलेटेड आज बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो बस पहले पार्ट टू देखना जरूरी है, वो देख लो यदि नहीं देखा है तो, और यदि देख के आ, आ गए हो, देख चुके हो पार्ट वन, तो कोई दिक्कत नहीं, आ जाओ फिर पार्ट टू दिखा देती हूँ। आज आपको पार्ट टू का एक्सप्लेनेशन करूंगी, कंप्लीट चैप्टर रिविजन। भाई बहुत बढ़िया चीज है आपके लिए, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन है, पूरा चैप्टर एक बार में, एक बार में रैपिड तरीके से आपको समझाने वाली हूँ। पार्ट वन में आधा हो गया है, पार्ट टू में आधा लेकर आई हूँ, ठीक है। तो क्या रेडी हो आप लोग?
फटाफट से लाइक शेयर कर दो और मुझे बता दो कि जी आप रेडी हो, है ना। जो भी स्टूडेंट रेडी है फटाफट से लाइक शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और आज की धमाकेदार क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। Chapter 2 that is goodwill nature and valuation में कंप्लीट चैप्टर रिवीजन पार्ट 2 आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो कॉपी पेन सभी के खुल गए होंगे, लाइक शेयर सभी ने कर ही दिया होगा, तो फिर आ जाओ बिना देर किए बिना वक्त गवाए आज की क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। तो टॉपिक जो आज से हम लोग मतलब इस वाले पार्ट में जो टॉपिक कवर करने वाले हैं उसमें जो पहला है वो क्या है, सुपर प्रॉफिट मेथड। क्योंकि डियर स्टूडेंट्स मैंने आपको पहले ही बता दी थी मेथड्स, पहले ही मेथड्स बता दी थी। वैल्यूएशन ऑफ goodwill की तीन मेथड्स होती है, average profit method, super profit method और कैपिटलाइजेशन मेथड। तो जो एवरेज प्रॉफिट मेथड थी ना वो पार्ट वन में ऑलरेडी कवर हो चुकी है। अब कहाँ से कवर करेंगे, सुपर प्रॉफिट और कैपिटलाइजेशन, ये दोनों मेथड को आज के पार्ट में कवर करेंगे। ठीक है, समझ गए, कोई दिक्कत कोई परेशानी? ठीक है। और एक चीज और, एक सलाह और दूंगी मैं कि भाई ये तो कंप्लीट चैप्टर रिवीजन है आपका, है ना। अब दो पार्ट्स में फटाफट से मैंने सारी चीजें कवर करने की कोशिश करी है, लेकिन ऐसे काम नहीं बनेगा, इसमें तो मैं थोड़े बहुत ही कुछ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट वाले ही करा पाऊंगी, लेकिन आपको डिटेल में पूरा ये चैप्टर समझाया जिसमें मैंने आपको बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करवाए, हर एक मेथड से रिलेटेड हमने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करे। तो पहले इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि वो देख लो, है ना, पूरा डिटेल वाला वीडियो देखो और उसके बाद यहाँ पर आओ। तो क्योंकि ये एक रिवीजन है भाई, नाम ही क्या है, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन है। रिवीजन कब होता है, जब आप पूरा चैप्टर अच्छे से पढ़ चुके होते हो ना, उसके बाद रिवीजन होता है। तो पहले भाई डिटेल वाला पूरा चैप्टर देखो, हर एक कॉन्सेप्ट हर एक टॉपिक को मैंने डिटेल में करवाया है और उसके बहुत सारे क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करवाए। यहाँ तो भाई जितना हो पाएगा उतना मैं कोशिश करूंगी आपको ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन यहाँ पे भी सॉल्व कराऊंगी, रिवीजन में भी हम यहाँ पे भी सॉल्व करेंगे, लेकिन भला इसी में है कि पहले डिटेल वाला देखो उसके बाद रिवीजन करो। ठीक है, तो चलो आ जाओ। सुपर प्रॉफिट मेथड क्या होती है, इस मेथड से भी हम goodwill का क्या करते हैं, वैल्यूएशन करते हैं, goodwill को कैलकुलेट करते हैं। ठीक है, similar amount of capital employ yield different profit for different enterprises. क्या बोल रहा है ये कि हर एंटरप्राइज हर एक बिजनेस यदि सेम अमाउंट ऑफ कैपिटल भी लगा देती है ना तो भी जरूरी नहीं है कि सबका प्रॉफिट सेम आए, है ना। मान लो, चलो एग्जाम्पल ले लो, आ जाओ एग्जाम्पल ले लो कि सपोज करो तीन क्या है, तीन बिजनेस है, कोई से भी मान लो, एक है ए बिजनेस, ये है बी बिजनेस, ये है सी बिजनेस। ठीक है, ये तीनों अलग अलग बिजनेस है, तीनों ने एक जैसी कैपिटल लगाई। कैपिटल मतलब जो पैसा हम बिजनेस को चलाने के लिए लगाते हैं, है ना, जिससे हमारा बिजनेस चलता है, दौड़ता है, वो पैसा तीनों ने एक जैसा लगाया। मान लो तीनों ने लगाया एक एक लाख रुपए, ठीक है भाई, इसने भी एक लाख लगाया, इसने भी एक लाख लगाया, इसने भी एक लाख लगाया, तीनों ने एक लाख रुपए लगाया। ठीक है, तीनों ने अपने अपने बिजनेस में एक एक लाख रुपए लगाया। अब जब बारी आई तीनों के प्रॉफिट को देखने की, तो भाई जो प्रॉफिट था ना, जो प्रॉफिट था वो क्या हुआ, सबका अलग अलग आया, सभी का अलग अलग प्रॉफिट आता है। भाई जरूरी नहीं है कि एक लाख रुपए लगा तो सबका एक जैसे ही प्रॉफिट आए, क्योंकि कंपनी सब अलग अलग अपने अपने तरीके से चलाते हैं। भाई कोई इफेक्टिव तरीके से चलाता है तो हाई प्रॉफिट पे पहुंच जाता है, कोई नहीं इतना इफेक्टिव चला पाता तो उसका प्रॉफिट इतना हाई नहीं जाता। ठीक है, तो सपोज करो, अच्छा एक काम करो, इसको मान लो कि ये दो दो कंपनीज हैं, ठीक है, ए और बी, ये दो कंपनीज हैं और दोनों ने एक एक लाख रुपए लगाया है। तो अब हुआ क्या, यदि हमने जब लास्ट में देखा कि इनका प्रॉफिट कितना निकल के आया है, तो ये जो ए है ना, इसने कितना प्रॉफिट कमाया? एक लाख रुपए लगा के इसने दो लाख रुपए कमाए, ठीक है, समझ रहे हो कहानी? ए वाली जो कंपनी है इसने एक लाख रुपए लगा के दो लाख रुपए कमाए, ठीक है भाई, ये तो नॉर्मल बात है भाई। अगर आप एक लाख कमा के डबल, मतलब एक लाख लगा के यदि उससे डबल कमा रहे हो तो ठीक है, नॉर्मल है, बिजनेस में ऐसा होता है, आप डबल कमा लेते हो, कोई नहीं, इसी का इसी का नाम तो बिजनेस है, ओके, कोई दिक्कत नहीं भाई, ये तो नॉर्मल है। लेकिन ये जो बी कंपनी है ना, बी वाली, इसने भी एक ही लाख लगाए थे, परंतु इसने कितने कमाए भाई? इसने तो चार लाख कमाए, इसने चार लाख कमाए। अब बताओ, ये तो नॉर्मल बात है कि एक लाख लगा के आप दो लाख कमा रहे हो तो नॉर्मल है, लेकिन इन्होंने इन्होंने बी वाली कंपनी ने एक लाख लगा के चार लाख कमा लिए, तो एक्स्ट्रा कितना कमाया? ये दो है, इनने दो कमाया, इनने चार, एक्स्ट्रा कितना कमा लिया इन्होंने? बी वाली कंपनी ने एक्स्ट्रा कितना कमाया? एक्स्ट्रा कितना कमाया? कमाना तो दो, दो लाख चाहिए था, लेकिन चार लाख कमा लिया, मतलब दो लाख एक्स्ट्रा, दो लाख ऊपर चले गए भाई, ये दो लाख ऊपर चले गए। क्यों क्यों गए? पहला रीजन तो भाई goodwill के हो सकती है, goodwill के कारण चले गए। और जो ये जो दो लाख एक्स्ट्रा है ना, इसको हम क्या बोलते हैं? ये जो दो लाख एक्स्ट्रा है यही कहलाता है आपका सुपर प्रॉफिट। चलो अच्छे से लिख देती हूँ भाई, सुपर प्रॉफिट है ना। और ये जो दो लाख है ये वाला जो कि नॉर्मल है, ये तो सभी कमा लेते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। ये क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा आपका नॉर्मल प्रॉफिट। क्लियर, समझ गए? ये होता है सुपर प्रॉफिट, ठीक है। दो लाख कमाना सबकी सबके लिए बराबर बात है, सबकी कोई भी नॉर्मली कमा सकता है, लेकिन आप चार लाख जो कमा रहे हो ना, चार लाख कमाने पे जो ये एक्स्ट्रा आपने कमा लिया दो लाख, ये आपका सुपर प्रॉफिट कहलाता है। मतलब नॉर्मल से ऊपर, आप नॉर्मल से ऊपर उड़ गए भाई, आपको भी दो ही कमाने थे, परंतु आपने तो चार कमा लिए, तो मतलब आप दो लाख से ऊपर उड़ गए, है ना, दो लाख से ऊपर उड़ गए, तो ये आपका सुपर प्रॉफिट है। यही कहानी है सुपर प्रॉफिट की, और कुछ भी नहीं है। When a similar type of business earn profit as a percentage of the capital employed, it is called normal profit, है ना। कि आपकी जो कैपिटल आपने लगाई है उसके हिसाब से जो आपको प्रॉफिट मिल रहा है वो आपका नॉर्मल प्रॉफिट है। कि भाई एक लाख लगा के दो लाख कमा रहे हो, ये आपका नॉर्मल प्रॉफिट है। परंतु but advantage lies in the excess, पर एडवांटेज कब हो जाता है, फायदा कब होता है? जब नॉर्मल से ज्यादा आपको मिल रहा हो, नॉर्मल से ज्यादा आपको मिल रहा हो आपकी कैपिटल लगाने पे। मिला के नहीं, एक लाख लगा के दो लाख नहीं, चार लाख मिला, दो लाख एक्स्ट्रा मिला, ये सुपर प्रॉफिट है। The excess of actual average profit over a normal profit से जो ज्यादा होता है उससे हम सुपर प्रॉफिट कहते हैं। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, सॉल्व, सॉर्टेड, ठीक है। ये ये क्या आपका सुपर प्रॉफिट का मतलब, ठीक है। चलो आ जाओ, आगे बढ़ लो फटाफट से। अब इसको कैलकुलेट करने के बढ़िया से स्टेप्स देके रखिए, वन बाय वन करके समझा देती हूँ। सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको कैपिटल एम्प्लॉयड ढूंढनी होती है। क्या ढूंढनी होती है, क्या कैलकुलेट करना होता है? सबसे पहले क्वेश्चन में हम कैपिटल एम्प्लॉयड ढूंढते हैं या कैलकुलेट करते हैं। क्वेश्चन में यदि डायरेक्टली गिवन है आपको, क्वेश्चन में डायरेक्टली यदि दे के रखा है कैपिटल एम्प्लॉयड तो, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, लेकिन यदि नहीं दिया तो फिर देख लो, फॉर्मूला देख लो कि कैसे निकालते हैं। देखो पहला तो क्या है, opening capital employ plus closing capital employ divide by two कर दोगे तो आ जाएगा, है ना। पहला फॉर्मूला तो ये है, पर हर बार ये क्वेश्चन में नहीं होता, अलग अलग तरीके होते हैं इसको निकालने के। जरूरी नहीं हर बार आपको ओपनिंग कैपिटल और क्लोजिंग कैपिटल एम्प्लॉयड दे के रखें और डिवाइड बाय टू करके आप निकाल लो, जरूरी नहीं कि हर बार हो। तो दूसरा तरीका बताओ मैम, फिर दूसरा तरीका क्या है? देखो दूसरा तरीका कैपिटल एम्प्लॉयड को निकालने का जो दूसरा तरीका है वो क्या है, capital plus reserve minus fictitious asset यदि है तो, क्योंकि हम फिक्टिशियस असेट कभी इंक्लूड नहीं करते। मैंने आपको जो पार्ट वन थी, पार्ट वन वाली जो भी क्लास थी कंप्लीट चैप्टर रिवीजन की, उसमें बता दिया था कि इन तीन चीज़ों को कभी इंक्लूड नहीं करते असेट में। कौन कौन सी है वो तीन चीज़ें, देखो रेड कलर से मार्क कर देती हूँ। फिक्टिशियस असेट को कभी इंक्लूड नहीं करते, नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट को कभी इंक्लूड नहीं करते और goodwill को कभी इंक्लूड नहीं करते। ये तीनों ऐसे असेट है जो असेट में कभी इंक्लूड नहीं होते, टोटल असेट में ये तीनों असेट इंक्लूड नहीं किए जाते। कौन कौन से? Fictitious asset, goodwill and non trade investment, याद रखना इस चीज को, ठीक है। तो कैपिटल में आपका सॉरी रिजर्व, रिजर्व का क्या मतलब है कि जो पैसा आपको प्रॉफिट हुआ था आपने वो खर्च नहीं किया, आपने उसको सेव करके रखा है ताकि भाई कभी फ्यूचर में इमरजेंसी आ जाए, कोई अर्जेंट सिचुएशन आ जाए तो उस कंडीशन में वो प्रॉफिट आप यूज कर लो। गाड़ी में पेट्रोल रिजर्व करके क्यों रखते हो? ताकि अर्जेंट सिचुएशन में काम आ जाए। सेम बिजनेस भी क्या करता है, अपना प्रॉफिट रिजर्व करके रखता है कि भाई फ्यूचर में कोई इमरजेंसी आ गई, कोई कुछ अर्जेंट सिचुएशन आ गई तो उस, उस टाइम पर हम क्या करेंगे, इस रिजर्व को यूज करेंगे। तो आप कैपिटल एम्प्लॉयड कैसे निकाल सकते हो? क्वेश्चन में यदि कैपिटल दी है और यदि कोई रिजर्व दिया है, जैसे सपोज फॉर एग्जांपल दस हजार का कंपनी के पास रिजर्व है, बीस हजार का है, तो दोनों को ऐड कर देना, आपका कैपिटल एम्प्लॉयड निकल जाएगा। पहली चीज, पहला तरीका। अब दूसरा तरीका क्या होता है कि ये जो कैपिटल एम्प्लॉयड है ना, इसका एक दूसरा नाम भी है, इसका एक दूसरा नाम है, इसका दूसरा नाम क्या है, इसको हम एक नाम और मतलब एक नाम से और कह सकते हैं, वो होता है नेट असेट्स, ठीक है। याद रखना इन चीज को, क्या होता है वो नेट असेट्स। यदि क्वेश्चन में कैपिटल एम्प्लॉय दिया है तो भी एक ही बात है, नेट असेट्स दिया है तो भी एक ही बात है, ये दोनों एक ही आप मान, मान सकते हो, दोनों एक ही होते हैं। या तो ये ढूंढ लो, कैपिटल और रिजर्व दिया है तो ये निकाल लो, और यदि कैपिटल नहीं दी, रिजर्व नहीं दी तो क्या करोगे, नेट असेट्स निकाल लो फिर, क्योंकि ये दोनों एक ही बात है, चाहे इसकी वैल्यू निकाल लो चाहे इसकी वैल्यू निकाल लो, एक ही बात है। तो नेट असेट्स कैसे निकलते हैं, नेट असेट्स हम कैसे निकालते हैं, net assets is equals to all assets, जितने भी असेट हैं सारे, लेकिन उन तीन को आपको इंक्लूड नहीं करना। कौन से वो तीन अभी बताए, ये देखो ऊपर भी बताए थे, इन तीनों को आपको इंक्लूड नहीं करना है। कौन कौन से हैं, देखो भैया goodwill, इसको मत इंक्लूड करना, नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट को भी बिल्कुल इंक्लूड मत करना, और फिक्टिशियस असेट को इंक्लूड मत करना। इनको छोड़ के जितने भी असेट है सारे ले लो, सारे ले लो, टोटल असेट मतलब ऑल असेट ले लो, माइनस काय में से कर दोगे, जितनी भी आपकी लाइबिलिटी हो ना सब में से माइनस कर देना। मतलब सीधी कहानी ये है कि यदि नेट असेट निकालने हैं तो क्या कर दो, असेट माइनस लाइबिलिटी कर दो, बस ये कहानी है, समझ गए। और असेट में तीन असेट मत मिलाना, ये वाले तीन है ना, ये वाले तीन को मत मिलाना, बाकी सारे असेट को ले लेना, माइनस लाइबिलिटी कर देना, आपके नेट असेट आ जाएंगे। तो क्वेश्चन में आपको क्या चाहिए, जब क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो आपको कैपिटल एम्प्लॉयड चाहिए, या तो कैपिटल प्लस रिजर्व करो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि क्वेश्चन में आपको दो लोगों की कैपिटल दे के रखी हो। सपोज करो यदि आपका कोई बिजनेस है, फर्म है जिसमें दो पार्टनर हैं और दोनों की कुछ कुछ कैपिटल है, सपोज करो इसकी दस हजार दे के रखी है, इसकी बीस हजार दे के रखी है, है ना, दोनों की आपको कैपिटल देके रखी है। तो एक तरीका और होता है कैपिटल एम्प्लॉयड निकालने का। पहला तरीका तो ये है कैपिटल प्लस रिजर्व। दूसरा तरीका, यदि ये भी नहीं दिया आपको, नेट असेट्स और ये लाइबिलिटी भी नहीं दी, तो कैसे निकालोगे? यदि दो पार्टनर की अलग अलग कैपिटल दी है तो दोनों की कैपिटल को ऐड कर दो, टोटल कितनी हो गई, दस और बीस, तीस हजार। तो ये तीस हजार क्या हो गई आपकी कैपिटल एम्प्लॉयड हो गई। ये आपका एक और तरीका है, ठीक है। तीन तरीके बता दिए, क्या क्या बताए कैपिटल एम्प्लॉयड में। यदि क्वेश्चन में कैपिटल और रिजर्व दिया है, दोनों को ऐड कर दोगे तो कैपिटल एम्प्लॉयड आ जाएगा, और यदि नहीं दिया तो जितने भी पार्टनर्स हैं उनकी पूरी कैपिटल, दो पार्टनर है, तीन पार्टनर है, जितने भी उनकी पूरी जो टोटल है कैपिटल उसको ऐड कर दो तो आपका क्या आ जाएगा, कैपिटल एम्प्लॉयड आ जाएगा। दो तरीके हो गए। और यदि ये दोनों इन्फॉर्मेशन ही नहीं दी तो क्या करोगे भाई, फिर क्वेश्चन में आपको असेट और लाइबिलिटी देके रखा होगा, असेट में से लाइबिलिटी माइनस कर दोगे तो नेट असेट आ जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन में या तो कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल लो या नेट असेट निकाल लो, बात एक ही है, समझ गए। दोनों निकालने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक चीज निकालनी है, ठीक है। क्लियर, यहाँ तक कहानी समझ आ गई। अब बढ़ते हैं आगे। आगे आपके स्टेप नंबर थ्री क्या बोल रही है कि अब आपको क्या निकालना है, आपका एडजस्टेड प्रॉफिट, मतलब वही एक्चुअल वाला प्रॉफिट, मतलब वो प्रॉफिट जो आपके बिजनेस से रिलेटेड है, उसमें सारी एबनॉर्मल चीजें जितनी भी हैं वो सारी आपको इंक्लूड नहीं करनी, वो एक्सपेंस, वो खर्चे, वो इनकम जो आपकी डेली बेसिस के नहीं है, बिजनेस से रिलेटेड नहीं है, उन सभी का एडजस्टमेंट हमें करना है, ठीक है। ये देखो, उन सभी का एडजस्टमेंट करना है जो क्या है आपके एबनॉर्मल गेन है या कोई लॉस है एबनॉर्मल, ठीक है, नॉन रिकरिंग एक्सपेंसेस है, ये सारी चीज़ें जो मैं आपको पार्ट वन में बहुत अच्छे से बता चुकी हूँ कि इन सभी चीज़ों को हटा करके नॉर्मल प्रॉफिट निकाल लेते हैं या एक्चुअल जो प्रॉफिट है वो निकाल लेते हैं। हो गई तीसरी दूसरी स्टेप। अब तीसरी स्टेप क्या बोल रही है, कैलकुलेट करो नॉर्मल प्रॉफिट। नॉर्मल प्रॉफिट निकालने का भाई फॉर्मूला देख लो कैसे निकालते हैं नॉर्मल प्रॉफिट। अब आपको क्योंकि निकालना पड़ेगा, ठीक है। ये एक्चुअल प्रॉफिट निकल गया, एक्चुअल एवरेज प्रॉफिट निकल गया। अब क्या निकलेगा, नॉर्मल प्रॉफिट। क्या फॉर्मूला है देख लो भाई, normal profit is equals to, कैसे निकलता है normal profit, average capital employed, जो मैंने पहले अभी बताई कैपिटल एम्प्लॉयड कैसे निकलती है, वो लेना है आपको, into normal rate of return जो क्वेश्चन में दिया रहेगा, इसको फाइंड करने की जरूरत नहीं है, ये क्वेश्चन में दिया रहता है, डिवाइड बाय हंड्रेड, बस इतना है आपका खेल और आपका क्या निकल जाएगा, नॉर्मल प्रॉफिट निकल जाएगा। क्लियर, ठीक है। उसके बाद क्या करना है अब आपको, उसके बाद क्या करना है, चलो तीसरी स्टेप हो गई। चौथी स्टेप अब आपको क्या करनी है, सुपर प्रॉफिट निकालना है, क्योंकि भाई सुपर प्रॉफिट मेथड है तो सुपर प्रॉफिट तो निकालना पड़ेगा। कैसे निकालते हैं सुपर प्रॉफिट? अभी मैंने बताया ना कि एक्चुअल जितना आपको हुआ है, है ना, आपको जितना प्रॉफिट हुआ है, जैसे मैंने बताया कि आपको कितना प्रॉफिट हुआ था, जो दूसरी वाली कंपनी थी उसको ज़्यादा प्रॉफिट था, कितना, 4 लाख हुआ था, तो आपको जितना प्रॉफिट हुआ है आपके बिजनेस को वो आपको लिखना है, माइनस, माइनस क्या करना है, नॉर्मल, जो नॉर्मली होना चाहिए था। जैसे अभी जो मैंने एग्जाम्पल दिया था वहां पे एक्चुअल प्रॉफिट कितना था, 4 लाख, और होना कितना चाहिए था, नॉर्मल कितना था कि भाई 1 लाख का पैसा लगा रहे हो तो 2 लाख होना नॉर्मल बात है, ठीक है, तो 2 लाख क्या है, नॉर्मल है कि 1 लाख रुपए लगा के यदि 2 लाख कमा रहे हो तो नॉर्मल है, लेकिन 1 लाख लगा करके आप 4 लाख कमा रहे हो तो ये क्या है, ये आपका प्रॉफिट है जो आपने कमाया है, एक्चुअल में जो कमाया है, और नॉर्मल इतना होना चाहिए था, इनको माइनस कर दोगे तो क्या आ जाएगा भाई, सुपर प्रॉफिट आ जाएगा। क्लियर? ये हो गई कौन सी स्टेप, चौथी। अब पांचवी और फाइनल स्टेप में क्या करते हैं हम, goodwill निकालते हैं, क्योंकि हमें तो ना, अ, निकालना क्या है, मेन हमारा जो मुद्दा है वो है goodwill को निकालना। तो goodwill कैसे निकल जाएगी, super profit into number of year purchase. Super profit जो अभी हमने निकाल लिया पहली वाली स्टेप में, ये super profit into number of year purchase, ये क्वेश्चन में दिया रहता है, इसकी टेंशन मत लेना, ये इसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं रहती है, ये क्वेश्चन में दिया रहता है, ठीक है। कोई दिक्कत कोई परेशानी, समस्या हो गई सॉल्व। ये आपकी स्टेप थी किससे रिलेटेड, सुपर प्रॉफिट मेथड से रिलेटेड। चलो अब आ जाओ तीसरी और आखिरी वाली मेथड पे, जिसका क्या नाम है आपका, कैपिटलाइजेशन मेथड, ठीक है। ये तीसरी मेथड है, इसके अंदर दो मेथड होती है, मैंने बताया है कौन कौन सी दो होती हैं, कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट और कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट, ये दो मेथड होती है इसके अंदर। क्लियर? अब इन दोनों को एक एक करके समझेंगे, क्योंकि क्वेश्चन आपके दोनों ही मेथड से आते हैं, तो दोनों मेथड को एक एक करके लेके चलेंगे। चलो सबसे पहली मेथड क्या है, कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट, ठीक है ना, capitalisation of average profit method. अब देखो इस प्रॉफिट, इस मेथड में सबसे पहला काम है एवरेज नॉर्मल प्रॉफिट निकालना। भाई सारी मेथड, कितनी भी मेथड हो, सबसे पहला काम क्या होता है आपका, एवरेज नॉर्मल प्रॉफिट को निकालना, क्योंकि कुछ आपको क्वेश्चंस में प्रॉफिट ऐसे दिए रहेंगे जिसमें एडजस्टमेंट आपको क्वेश्चन में दे के रखते हैं, तो वो सारे एडजस्टमेंट आपको लगाने पड़ेंगे। जैसे एबनॉर्मल गेन है, कोई नॉन रिकरिंग एक्सपेंस है, कोई ऐसा लॉस है जो एबनॉर्मल है, तो वो सारी चीज़ों को एडजस्टमेंट करेंगे, उसके बाद आपका एवरेज नॉर्मल प्रॉफिट आएगा। दूसरी चीज़ आपको क्या करनी है यहाँ पे, कैपिटलाइज्ड वैल्यू निकालनी है बिजनेस की, ठीक है। इस वाली मेथड में हम क्या निकालते हैं, कैपिटलाइज्ड वैल्यू निकालते हैं बिजनेस की, जो कैसे निकाली जाती है उसका जो फॉर्मूला है वो है average profit into hundred divide by normal rate of return.
ठीक है, ये क्वेश्चन में दिया रहेगा। एवरेज प्रॉफिट भी क्वेश्चन में दिया रहेगा और यदि नहीं भी दिया होता तो आप कैलकुलेट करना जानते हो, है ना, एवरेज प्रॉफिट आप निकालना जानते हो। ठीक है, समझ गए आप। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे दिया है कि मान लो एक बिजनेस का प्रॉफिट है सोलह हजार, ये क्या है, एवरेज प्रॉफिट है, सोलह हजार एवरेज प्रॉफिट है, ठीक है, और वो अर्न कितना कर रहा है, मतलब दस परसेंट क्या है, ये दस percent normal rate of return है, ये जो है ना नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न ये दस परसेंट दे के रखा है। तो टोटल कैपिटलाइज्ड वैल्यू कितनी हो जाएगी फिर, तो कैसे निकाल लोगे भाई, जो आपको वैल्यू दी है ना एवरेज प्रॉफिट, सॉरी जो एवरेज प्रॉफिट दिया है वो लोगे इंटू हंड्रेड करना है, divide by normal rate of return ten दिया है तो ये टेन हो जाएगा। मतलब कुछ नहीं, देखो एवरेज प्रॉफिट कितना दिया है सोलह, सोलह हजार, ठीक है, सोलह हजार दिया है, इंटू हंड्रेड करना है तो ऐसे के लिख दो हंड्रेड, अपॉन में क्या करना है, नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न कितना दिया है क्वेश्चन में, देखो टेन दिया है तो लगा दो टेन, बस ये कहानी है और कुछ नहीं है। तो इसको सॉल्व कर दोगे तो कितना आ जाएगा, ये जीरो से जीरो कट जाएगा, आपका हो जाएगा कितना वन सिक्स और ये जीरो लग जाएंगे तो कितना आ जाएगा वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। ठीक है, यही है, कहाँ गया ये वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। सिंपल, ये एक एग्जाम्पल दिया था आपको, तो मेथड समझ आ गई, इसका फॉर्मूला समझ आ गया। ये क्या निकल गई, कैपिटलाइज्ड वैल्यू ऑफ बिजनेस निकल गई। अब दूसरी चीज क्या निकालनी है, दूसरी चीज क्या निकालनी है हमें, दूसरी चीज निकालनी है नेट असेट्स या फिर कैपिटल एम्प्लॉयड भी, है ना, दोनों चीज एक ही है। मैंने आपको बताया पहले वाली स्टेप में या पहले वाली मेथड में भी बताया था कि नेट असेट्स और कैपिटल एम्प्लॉयड एक ही होते हैं। तो नेट असेट्स मैं आपको बता चुकी हूँ कैसे निकालते हैं हम। बिजनेस के जितने भी असेट हैं सबको ले लो, बस तीन मत लेना, कौन से, goodwill, non trade investment and fictitious asset, इन तीनों को छोड़ के जितने भी असेट हैं सारे ले लेना, माइनस कर देना। ठीक है, ये लिखा है भाई, माइनस कर देना किससे, आउटसाइड लाइबिलिटी, जितनी भी आपकी लाइबिलिटी हो उन सभी से माइनस कर देना। उसके बाद दोनों चीज निकाल ली, capitalised value of the firm और नेट असेट्स, दोनों चीज निकाल ली। अब goodwill निकाल लोगे, कैसे निकालोगे goodwill, Capitalised value of the business minus net assets, बस यही फॉर्मूला होता है ये वाली मेथड में goodwill को निकालने का। क्या, capitalised value of the business minus net asset, आपकी goodwill निकल के आ जाएगी। क्लियर, कोई दिक्कत कोई परेशानी, समझ गए। पहली स्टेप थी आपकी, सॉरी पहली मेथड थी कैपिटलाइजेशन मेथड के अंदर जो पहली मेथड है वो है capitalisation of average profit. Clear, और फटाक से लाइक शेयर कर दो, फिर अगली मेथड पे जाएंगे। ठीक है, जल्दी से सबको फटाफट से लाइक शेयर कर देना है, और चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है ना अभी तक तो भाई जल्दी से कर दो, क्योंकि अब बारी है दूसरी मेथड की। कर दिया, लाइक शेयर कर दिया, चलो आ जाओ फटाफट से आ जाओ और अब दूसरी मेथड देख लो, capitalisation of super profit method है अब आपकी। ठीक है, तो इस मेथड में क्या करना होता है ये देख लो। सबसे पहले क्या निकालना है, सबसे पहले आपको वही अगेन कैपिटल एम्प्लॉयड ही निकालने हैं या फिर नेट असेट्स। वही मैंने बताया दोनों का नाम, मतलब दोनों के ये नाम अलग अलग है पर बात एक ही है, चाहे कैपिटल एम्प्लॉयड ले लो चाहे नेट असेट्स ले लो। यदि क्वेश्चन में कैपिटल एम्प्लॉयड से रिलेटेड चीजें दी है, जैसे कैपिटल और रिजर्व या पार्टनर की कैपिटल दी है, तो भाई ये निकल जाएगा। और यदि ये सब नहीं दिया लेकिन क्वेश्चन में असेट और लाइबिलिटी दी है तो नेट असेट्स निकाल लो। बात एक ही है, चाहे ये निकालो चाहे ये, लेकिन कोई एक ही चीज निकालना क्योंकि दोनों का मतलब एक ही होता है, ठीक है। तो चलो आपको क्या निकालना है, सबसे पहले कैपिटल एम्प्लॉयड या फिर नेट असेट्स। कैपिटल एम्प्लॉयड का फॉर्मूला भी आपको पता है और नेट असेट्स का तो फिर पता ही है क्या होते हैं, all assets minus outside liability, और इन सभी असेट्स को हम नहीं लेते हैं, ठीक है। ये हो गया क्या आपका नेट असेट्स के बारे में। फिर अगली चीज आपको क्या निकालनी है, calculate normal profit. Normal profit निकाल लो, जो भी आपका नॉर्मल प्रॉफिट है। कैसे निकालते हो, capital employed into normal rate of return upon hundred, ठीक है, डिवाइड बाय हंड्रेड भी होता है। इस तरीके से क्या निकल जाएगा, नॉर्मल प्रॉफिट। तो सबसे पहले क्या निकालना है, कैपिटल एम्प्लॉयड, फिर क्या निकालना है, नॉर्मल प्रॉफिट। नॉर्मल प्रॉफिट का फॉर्मूला बता दिया, capital employed into normal rate of return divide by hundred, ये इसका फॉर्मूला है और आपका नॉर्मल प्रॉफिट निकल के आ गया। क्लियर, समझ गए? चलो अब क्या निकालेंगे, अब क्या निकालेंगे, average profit of past year, ठीक है। यदि आपको कोई पिछले कुछ साल दिए हैं, मतलब आपको कोई ईयर्स के प्रॉफिट दे के रखे हैं, तो उनका एवरेज निकाल लो। और यदि क्वेश्चन में डायरेक्टली आपको एवरेज प्रॉफिट दिया तो, तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन डायरेक्टली यदि एवरेज नहीं दिया, चार पांच साल के प्रॉफिट दिए, तो उन सबको मिला के एवरेज तो आप निकाल ही लोगे, वो तो आपको आते ही है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको एवरेज प्रॉफिट भी निकालना पड़ेगा, ठीक है। अब नॉर्मल भी हो गया, एवरेज भी हो गया, तो क्या निकालते हैं, सुपर प्रॉफिट, ठीक है। सुपर प्रॉफिट निकालेंगे अब इसके बाद। सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला आपको बहुत अच्छे से पता है, average profit minus normal profit, क्या आ जाता है हमारा, सुपर प्रॉफिट निकल के आ जाता है, ठीक है। स्टेप नंबर फोर। अब फाइनल और आखिरी स्टेप है क्या आपकी goodwill निकालने की। फाइनली आप goodwill निकाल लोगे, बहुत आसान है। क्या फॉर्मूला है आपका, सुपर प्रॉफिट जो भी हमने पहली वाली स्टेप में निकाला, super profit into hundred divide by normal rate of return, ये क्वेश्चन में दिया रहेगा तो इसकी टेंशन मत लेना, ठीक है। हमेशा क्वेश्चन में नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न दिया रहता है और जो ईयर ऑफ परचेज होते हैं, number of year of purchase, ये दोनों चीजें क्वेश्चन में हमेशा दी हुई रहती है, तो टेंशन लेने की बात नहीं है। बस आपको सुपर प्रॉफिट निकालना है जो आपने निकाल लिया यहाँ पे। किसकी हेल्प से निकाला, एवरेज प्रॉफिट, जो या तो क्वेश्चन में दिया रहेगा या आपको निकालना पड़ेगा। और नॉर्मल प्रॉफिट का फॉर्मूला जो मैंने अभी बताया क्या होता है, capital employed into normal rate of return divided by hundred, ठीक है। ये हो गई आपकी क्या goodwill का फॉर्मूला, कौन सी मेथड में, capitalisation of super profit method में। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, समझ में आ गई सबको मेथड्स?
पक्का। तो यही इतनी थी हमारी मेथड्स और यही थे इनकी स्टेप्स निकालने के और फॉर्मूले, ठीक है। आधी मेथड जो दो, मतलब लास्ट की जो दो थी वो इस वाले पार्ट में हो गई, और जो स्टार्टिंग की पहली थी एवरेज प्रॉफिट वो हमने पार्ट वन में देख ली थी, ठीक है। तो अब क्या करें, क्वेश्चन सॉल्व कर लें। अब इनसे रिलेटेड ये वाली जो मेथड इनसे रिलेटेड फटाफट से क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, ताकि अभी तक जो हमने पढ़ा, जो फॉर्मूले, क्योंकि देखो भाई अकाउंट्स में ये पढ़ने से फॉर्मूले देखने से काम नहीं बनता, ये सब देखने से कुछ नहीं होगा, जब तक सॉल्व नहीं करोगे ना तब तक समझ नहीं आएगा, और क्वेश्चन में सॉल्व करने के लिए आता है एग्जाम में, ठीक है। तो अभी सॉल्व करना पड़ेगा हमें, तो जल्दी से लगा लेते हैं। इससे पहले फटाक से लाइक कर दो, शेयर कर दो और अपनी कॉपी रेडी कर लो, कॉपी वॉपी लेके बैठ जाओ, पेन वेन तैयार कर लो, क्योंकि आप क्वेश्चन सॉल्व करना है। यहाँ मैं करूंगी, वहाँ आपको भी करना है, तभी आपको समझ आएगा, है ना। क्वेश्चन मैं सॉल्व करूंगी, आप बस ऐसे करके देखते रहोगे तो कोई फायदा नहीं निकलेगा, आपको भी वहाँ बैठ के सॉल्व करना रहेगा मेरे साथ में, ठीक है। तो कॉपी पेन सबके रेडी है, लाइक शेयर सबने कर दिया, चलो ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, अब इसको क्वेश्चन नंबर टू क्यों बोला है, क्योंकि जो क्वेश्चन नंबर वन है आपका वो पार्ट वन में ऑलरेडी कवर करा चुकी हूँ, ठीक है। पार्ट वन में ऑलरेडी आपका क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व हो चुका था। यहाँ अब हम क्वेश्चन नंबर टू से स्टार्टिंग करने वाले हैं। जो क्वेश्चन नंबर वन था वो आपका एवरेज प्रॉफिट मेथड से रिलेटेड था। अब क्वेश्चन नंबर टू देख लो भाई किससे रिलेटेड है। आओ पहले इसको डिस्कस रीड कर लेते हैं, समझ लेते हैं क्या बोल रहा है क्वेश्चन नंबर टू और क्या निकालना है। चलो, On 1st April 2023, an existing firm had asset of 75,000. एक कोई फर्म है, एक कोई बिजनेस फर्म है जिसमें असेट कितने दिए हैं, 75,000 के उसके पास असेट है, ठीक है। क्या है, असेट है जिसमें कैश भी इंक्लूड है भाई, कैश भी है उसमें पाँच हजार रुपए का कैश भी है इसके अंदर ही, ठीक है। तो भाई हमें तो कैश चाहिए, हमें तो कैश भी इंक्लूड करना है, क्या नहीं इंक्लूड करना हमें, गुडविल, नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट और फिक्टिशियस असेट, इन तीनों को असेट के अंदर इंक्लूड नहीं करना है। बाकी तो भाई cash, stock, machinery, building, other जितने भी असेट है सबको हमें इंक्लूड करना है, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यदि कैश भी इसमें इंक्लूड है तो ठीक है। तो असेट कितना है टोटल 75,000 के, ठीक है। फिर its creditor amounted to 5,000 on that date, और उसके क्रेडिटर कितने हैं, 5,000 के। क्रेडिटर मतलब उसकी लाइबिलिटी, उसके लिए बर्डन है, उसकी लाइबिलिटी है कितनी, 5,000। The firm had a reserve of 10,000। अब देख लो फर्म के पास कुछ रिजर्व भी है, रिजर्व में कुछ पैसा भी है, कितने का, 10,000 का रिजर्व फर्म के पास है, ठीक है। अब क्या कह रहा है, while partner capital account showed a balance of 60,000, और जो दोनों पार्टनर की कैपिटल है ना, दोनों पार्टनर की कैपिटल मिला करके 60,000 कैपिटल बिजनेस के पास बनती है। तो आपको समझ में आया, क्या समझ आया? अभी मैंने जस्ट बताया कैपिटल एम्प्लॉयड निकालने के लिए क्या करते हैं, कैपिटल प्लस रिजर्व। तो यहाँ तो देखो कैपिटल दी है 60,000, दोनों की, दोनों की मिला के, हमें दोनों की मिला के ही लेना है, जितने भी पार्टनर हो सबकी मिला के कैपिटल लेना है। तो भाई 60,000 प्लस रिजर्व कितना दिया है, 10,000, तो कैपिटल एम्प्लॉयड आ गई। और देखा जाए तो इस क्वेश्चन में नेट असेट को निकालने के लिए भी जो चीजें चाहिए होती है वो भी दी है।
असेट और लाइबिलिटी भी दे के रखी है, तो चाहो तो दोनों तरीके से निकल जाएगा, कैपिटल एम्प्लॉयड भी निकल जाएगा इसमें और इसमें नेट असेट भी निकल जाएगा, पर आपको किसी भी एक एक चीज को निकाल लो बहुत है, लेकिन मैं आपको यहाँ समझाने के लिए दोनों तरीके से बता दूंगी, ठीक है। अब आगे देखो, if normal rate of return देके रखा है बीस percent, normal rate of return कितना है, बीस परसेंट है। Goodwill of the firm is valued at twenty four thousand. अब देखो फर्म की goodwill देके रखी है ऑलरेडी, अभी तक मैंने क्या बताया, goodwill निकालते थे, अब यहाँ पे goodwill देके रखी है चौबीस हजार at four year purchase. Year of purchase कितने हैं, फोर ईयर, ठीक है। Four year of super profit, मतलब ये जो मेथड है कौन सी मेथड यूज कर रहे हैं, सुपर प्रॉफिट मेथड यूज कर रहे हैं। Find average profit per year of the existing firm. आपसे क्या बोला है कि आप एवरेज प्रॉफिट निकालो, क्या निकालना है, एवरेज प्रॉफिट। कौन सी मेथड से, सुपर प्रॉफिट मेथड से। ये लिखा है यहाँ पे, क्या लिखा है, four year purchase of super profit, मतलब इस मेथड से ऑलरेडी इनकी जो goodwill है वो कितनी है, चौबीस हजार है। आपसे सिर्फ इतना बोला है कि एवरेज प्रॉफिट निकाल के बता दो, ठीक है, इजी है, बता देंगे, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आएगी। तो चलो अब इसको क्वेश्चन को शुरू करेंगे। उससे पहले सबसे पहले क्या निकालना पड़ेगा, कैपिटल एम्प्लॉयड, ठीक है। तो कैपिटल एम्प्लॉयड में जो दो तरीके हैं दोनों ही आपको दिए हैं, दोनों ही तरीके से निकाल सकते हैं। एक तो कैपिटल एम्प्लॉयड में क्या करना होता है, कैपिटल प्लस रिजर्व, वो भी हो जाएगा, और यदि नेट असेट्स की बात करें तो नेट असेट्स में असेट और लाइबिलिटी चाहिए तो वो भी हो जाएगा। तो देखो कैसे होगा मैं समझा देती हूँ। हमें क्या चाहिए, कैपिटल एम्प्लॉयड चाहिए, ठीक है, कैपिटल कैपिटल एम्प्लॉयड जिसको निकालने के जो फॉर्मूला है वो क्या कहता है कि जितनी भी बिजनेस की टोटल कैपिटल है वो ले लो, है ना, कैपिटल प्लस यदि कोई रिजर्व है तो वो भी ले लो। चलो तो बिजनेस में कैपिटल कितनी है, अभी हमने देखी इनकी जो कैपिटल है वो है साठ हजार, प्लस जो इनके रिजर्व है वो है दस हजार के। क्लियर, दोनों को ऐड कर दो, दोनों को ऐड कर दो, कितना आ जाएगा, सत्तर हजार, है ना, सेवेंटी थाउजेंड इनकी क्या आ गई, कैपिटल एम्प्लॉयड आ गई, ठीक है, सेवेंटी थाउजेंड इनके कैपिटल एम्प्लॉयड आ गए, ठीक है। अब देखा जाए तो बस हमें तो यही चाहिए, लेकिन इसका जो एक और तरीका है वो भी देख लो, है ना। वैसे तो क्वेश्चन में जरूरी नहीं है, लेकिन मैं आपको जस्ट समझाने के लिए बता रही हूँ कि जो अगली चीज है नेट असेट, वो भी हम निकाल सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में आपको डिटेल दी है। वैसे तो क्वेश्चन में ऐसा होता नहीं है, या तो आपको सिर्फ नेट असेट निकालने वाली डिटेल देंगे या कैपिटल एम्प्लॉयड निकालने वाली डिटेल देंगे, दोनों में से एक देंगे। पर ये एक बहुत ही स्पेशल काइंड का क्वेश्चन है जिसमें आपको दोनों चीजें दी है, तो मैं आपको बता देती हूँ। देखो नेट असेट कैसे निकालते हैं, asset minus assets minus liability, चलो क्वेश्चन में आपको असेट्स कितने देके रखे हैं जिसमें कैश भी इंक्लूड है, कितना? सेवेंटी फाइव थाउजेंड, और लाइबिलिटी कितनी है? पाँच हजार की, ठीक है। तो भाई ले लो सेवेंटी फाइव, एक minute, seventy five thousand minus liability है पाँच हजार की, है ना। तो कितने के हो गए नेट असेट्स, कितने के हो गए? सेवेंटी थाउजेंड के हो गए, है ना, सेवेंटी थाउजेंड के हो गए। तो देखो दोनों सेवेंटी थाउजेंड सेवेंटी थाउजेंड आए, तो इसका क्या मतलब है कि भाई चाहे ये निकालो चाहे ये निकालो, बात बराबर ही है। तो अभी क्वेश्चन में आपको जब आप एग्जाम में यदि करते हो तो दोनों चीजें निकालने की जरूरत नहीं है, कोई भी एक निकाल लो, या तो नेट असेट निकाल लो या कैपिटल एम्प्लॉयड निकालो, क्योंकि दोनों एक जैसे ही आएंगे। ये भी सत्तर हजार आया, ये भी सत्तर हजार आया, ठीक है। तो यदि क्वेश्चन में एसेट और लाइबिलिटी दी है तो नेट असेट निकाल लो, और यदि क्वेश्चन में कैपिटल और रिजर्व दिया है तो कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल लो। जो भी आप निकालोगे आप फॉर्मूले में दोनों में से कोई भी एक चीज लगा देना, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आएगी, ठीक है, समझ गए। और यदि एक और तरीका होता है, मैंने बताया था ना अभी कैपिटल एम्प्लॉयड को, कि यदि रिजर्व नहीं दिया और यदि, अ, चार पार्टनर है और चारों के अलग अलग कैपिटल दिए तो चारों की कैपिटल को प्लस कर दो, आपकी क्या आ जाएगी, कैपिटल एम्प्लॉयड आ जाएगी, ठीक है। तो ये तीन तरीके हो गए जो मैंने आपको बताया। तो हमारी क्या आ गई कैपिटल एम्प्लॉयड, सत्तर हजार आ गई। चलो अब आगे क्या निकालना पड़ेगा देख लो। अब आगे हमें क्या निकालना है क्वेश्चन में, अब क्वेश्चन में इसके बाद हम निकालेंगे एवर-, अ, नॉर्मल प्रॉफिट, क्योंकि एवरेज प्रॉफिट पूछा है, सुपर प्रॉफिट मेथड यूज करना है, तो पहले नॉर्मल प्रॉफिट निकालना पड़ेगा, क्योंकि पहले जब नॉर्मल निकलेगा उसके बाद हम फॉर्मूले में लगाएंगे तब जाके एवरेज निकलेगा। चलो तो आ जाओ नॉर्मल प्रॉफिट निकाल लेते हैं, अगली वाली स्लाइड पे आ जाओ। नॉर्मल प्रॉफिट, नॉर्मल प्रॉफिट का क्या फॉर्मूला आता है भाई, फटाफट से बता दो मुझे, कैसे निकालते हैं नॉर्मल प्रॉफिट। कैपिटल एम्प्लॉयड लेते हैं, है ना, कैपिटल एम्प्लॉयड लेते हैं, अभी मैंने बताया कैपिटल एम्प्लॉयड इनटू, इनटू कैसे करते हैं, नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न से डिवाइड बाय हंड्रेड करते हैं, है ना, सिंपल सी चीज है। कैपिटल एम्प्लॉयड अभी हमने निकाला कितनी आई थी, सत्तर हजार into normal rate of return question में कितना दिया है देख लो भाई, नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न ये रहा बीस परसेंट, ठीक है, बीस परसेंट आपको नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न देके रखा है, तो क्वेश्चन में लगा दो, डिवाइड बाय हंड्रेड कर दो। चलो अब इसको सॉल्व करके बताओ कितना निकलेगा, सेवन टू, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, ठीक है, कितना आ गया ये आपका फोर्टीन थाउजेंड। क्लियर, क्या आ गया ये फोर्टीन थाउजेंड आपका नॉर्मल प्रॉफिट, ठीक है। अब इसके बाद क्या निकालना पड़ेगा, नॉर्मल प्रॉफिट आ गया। अब देखो अब आपको goodwill देके रखी है और सुपर प्रॉफिट मेथड है तो ठीक है। अब क्या करो, goodwill का जो फॉर्मूला होता है ना सुपर प्रॉफिट मेथड से वो लगा दो, क्योंकि मेथड सुपर प्रॉफिट यूज कर रहे हैं और goodwill देके रखी है। तो देखो कैसे करोगे, जो goodwill में मतलब सुपर प्रॉफिट मेथड में जो goodwill का फॉर्मूला होता है वो यूज करेंगे। अब हम कैसे यूज करेंगे देखो, goodwill, अच्छा चलो इसको हम अगली वाली स्लाइड से करते हैं, ठीक है, यहाँ पे आ जाओ। चलो तो यहाँ पे क्या होता है, हमारा goodwill का फॉर्मूला कहता है कि goodwill यदि निकालनी है तो सबसे पहले क्या ले लो, सुपर प्रॉफिट ले लो, इनटू सुपर प्रॉफिट रुको, super profit, super profit into year purchase, years of purchase, यही होता है ना फॉर्मूला, फॉर्मूला यही कहता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन में goodwill तो देके ही रखी है तो दिक्कत वाली बात नहीं है। क्वेश्चन में goodwill ये दी है, देखो goodwill of the firm is twenty four thousand, goodwill देके रखी है चौबीस हजार, तो लगा दो चौबीस हजार is equals to super profit का क्या फॉर्मूला मालूम है आप लोगों को, जानते हो सुपर प्रॉफिट का फॉर्मूला? यदि जानते हो तो कमेंट्स में बता दो लिख के। सुपर प्रॉफिट को कैलकुलेट करने का क्या फॉर्मूला होता है मुझे फटाफट से कमेंट्स में बता दो ताकि मैं यहाँ पे लिख सकूं। बताओ क्या फॉर्मूला होता है, बताओ, याद है सभी को कैसे निकालते हैं सुपर प्रॉफिट? क्या करना होता है भाई, कुछ नहीं करना होता है, average profit minus normal profit करना होता है बस, और आपका सुपर प्रॉफिट ऑटोमेटिकली निकल जाता है। अब बोला है इनटू ईयर परचेज, क्वेश्चन में दिया है क्या ईयर परचेज? बिल्कुल दिया है, फोर इयर्स परचेज लिखा है, साफ साफ लिखा है फोर ईयर परचेज, तो लगा दो फोर, समस्या का समाधान हो जाएगा। अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, देखो नॉर्मल प्रॉफिट भी पता है, अभी निकाला ना नॉर्मल प्रॉफिट, तो इसको भी लगा दो, इसको क्यों छोड़े फिर, इसको भी लगाओ। कैसे लगाएंगे देखो, ये हो गया चौबीस हजार is equals to average profit नहीं पता हमें तो इसको ऐसे ही लिख दो। अब भाई जब पता ही नहीं है तो क्या करें, ये तो हमें ढूंढना ही है, ये तो पता ही नहीं है तो इसको ऐसे ही लिख दो, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। नॉर्मल प्रॉफिट तो पता है ना, ये तो हमने निकाल लिया ना, ये निकाला है भाई नॉर्मल प्रॉफिट चौदह हजार का, तो इसको लगा दो। जब पता है कि चौदह हजार का हो गया है हमें तो लगा दो भाई चौदह हजार का normal profit into four, year purchase है तो इंटू फोर कर दो। अब कहानी में आ जाएगा ट्विस्ट, क्योंकि अब कहानी में क्या होगा, ये जो एवरेज प्रॉफिट है ये इधर आएगा। अच्छे से दे, इसको देखना, क्योंकि यहाँ पे स्टूडेंट्स बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। जिनकी मैथ्स बढ़िया है वो तो नहीं होंगे, बट जिनकी मैथ्स कमजोर है वो यहाँ कंफ्यूज हो जाएंगे। तो देखो अच्छे से समझो, एवरेज प्रॉफिट ढूंढना है तो भाई इसको इस तरफ ले आओ, एवरेज प्रॉफिट को ढूंढना है तो इस तरफ ले आओ, ठीक है ले आए। अब क्या करना है, ये चौबीस हजार को इधर शिफ्ट कर दो, चौबीस हजार इधर चला जाएगा तो इधर हो जाएगा कितना, चौबीस हजार चीजें मतलब जब शिफ्ट होता है इधर से उधर हम चीजें करते हैं तो जो माइनस का साइन है वो क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा, ठीक है, प्लस का कर दिया। अब ये जो है आपका इंटू फोर, ये इंटू में है, ये डिवाइड में आ जाएगा, है ना, ये इंटू में है तो इसको क्या कर दो, डिवाइड में कर दो, और ये एज इट इज लिख दो कितना, चौदह हजार। क्लियर? क्या किया हमने, कुछ नहीं किया, जो ढूंढना है उसको यहाँ पे ले आओ और जो यहाँ पे उसको यहाँ शिफ्ट कर दो। अब भाई चीजें शिफ्ट हो रही हैं तो माइनस का साइन प्लस में हो जाएगा, जो इनटू में है वो डिवाइड में चला जाएगा और ये एज इट इज रहेगा। कोई दिक्कत, कोई समस्या? ठीक है, तो ये हो गई अब आपकी इक्वेशन। अब इसको कर दो सॉल्व। अब देखो सॉल्व कैसे होगा, पहले तो डिवाइड कर दो, ट्वेंटी फोर थाउजेंड को फोर से डिवाइड करो तो कितना आएगा, फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, ठीक है ना, फोर सिक्स ट्वेंटी फोर, तो ये हो जाएगा आपका सिक्स थाउजेंड प्लस फोर्टीन थाउजेंड कर दो भाई, आ जाएगा आपका क्या, एवरेज प्रॉफिट। फटाफट से कर दो, ठीक है ना। अब आपका एवरेज प्रॉफिट आ जाएगा, कितना आ रहा है बताओ। चलो दोनों को प्लस कर रहे हो, कितना आ रहा है, बीस हजार, है ना। दोनों को बढ़िया से प्लस कर दोगे तो बीस हजार क्या आ गई भाई, बीस हजार आपकी एवरेज प्रॉफिट आ गया। समझ गए? बस बात है कॉन्सेप्ट की, बस इधर के कंफ्यूज मत होना, ये कहानी बस आपको गड़बड़ ना करे, क्योंकि इससे पहले की तो आसान थी, फॉर्मूले लगा के वैल्यूज वगैरह निकाल के सारी चीजें आ गई थी। बस इधर से कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे बस ये जो चीज इधर उधर करनी है ना, इधर गलती नहीं होनी चाहिए बेटा, यहाँ गलती हुई तो फिर सही बात नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा एवरेज प्रॉफिट आ गया। अब देखो एक बार फटाफट से इसको मैं फिर से एक्सप्लेन कर देती हूँ। कैपिटल एम्प्लॉयड मैंने वैसे दोनों चीजें निकालने की जरूरत नहीं है, एक निकालना, सत्तर हजार हमने निकाल ली थी दोनों ही तरीकों से। उसके बाद नॉर्मल प्रॉफिट का फॉर्मूला हमें पता ही था, कैपिटल एम्प्लॉयड इंटू ये सब करना था, normal rate of return question में दिए था, तो चौदह हजार नॉर्मल प्रॉफिट आ गया था, जिससे हमने क्या किया, क्योंकि गुडविल दे के रखी थी तो वही फॉर्मूला लिया हमने, सुपर प्रॉफिट मेथड से करना था, तो यही फॉर्मूला जो मैंने पढ़ा रही हूँ इतनी देर से, यही फॉर्मूला मैंने लिख दिया। और क्या किया, जो गुडविल की वैल्यू दी थी वो लगा दी, सुपर प्रॉफिट नहीं पता था तो लेकिन फॉर्मूला तो पता था, सुपर प्रॉफिट नहीं पता लेकिन फॉर्मूला तो पता है, तो भाई बस फॉर्मूला लिख दो, इंटू ईयर परचेज क्वेश्चन में दे के रखा था। फॉर्मूले में भी हमको एवरेज प्रॉफिट तो ढूंढना ही था, हमें पता ही नहीं अभी, वो तो हम आखिरी में ढूंढ रहे हैं, ठीक है। तो इसको एज इट इज रहने दो, लेकिन नॉर्मल प्रॉफिट तो पता है, वो तो निकाला था, उसको लिख दो और बस वही करना है, इक्वेशन में इधर से उधर करना है और चीजें हो जाएंगी आपकी सॉर्ट आउट और आपका एवरेज प्रॉफिट आ जाएगा बीस हजार। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, बहुत आसान क्वेश्चन था, मजेदार क्वेश्चन था, सॉल्व करने में मजा आ गया, ठीक है। अब चलो स्क्रीनशॉट ले लो, आ जाओ फटाफट से ले लो। चलो यहां से नहीं लेना है, रुको इधर से लेना है, चलो ले लो, डन। उसके बाद इसका लेना है, डन। उसके बाद इसका, डन, ले लिया फटाफट से। चलो अब दूसरा क्वेश्चन करें, है ना, दूसरा भी कर लेते हैं फटाफट से, क्योंकि पूरा चैप्टर समझना है तो भाई बहुत जितने ज्यादा क्वेश्चन हो सकेंगे मैं आपको करवाऊंगी, ठीक है। लेकिन लाइक शेयर करोगे तब, लाइक शेयर कर दो, अगले क्वेश्चन लगाऊंगी फिर। फटाफट लाइक शेयर करो भाई, देर नहीं करो, क्योंकि जितनी देर करोगे ना आप ही लेट होगे और आपके फिर क्या होंगे, कम ही क्वेश्चन हो पाएंगे। तो ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन करना है तो फटाक से लाइक शेयर कर दो भाई, संख्या बढ़ा दो लाइक शेयर की, बढ़ा दी। दूसरा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब आ जाओ भाई तीसरे पे, ये लो तीसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे डाल लो, कॉपी में क्वेश्चन नंबर तीसरा डाल लो और सॉल्यूशन स्टार्ट कर दो। इसको सॉल्व करना, रीड कर लो, समझ लो और देख लो और सॉल्व करना चालू कर दो। और फिर दिक्कत परेशानी आए तो फिर मैं हूँ, मैं तो करूंगी इसको सॉल्व, आप लेकिन शुरू कर दो। चलो फटाफट से शुरू कर दो, रीड कर लो पहले क्या दिया है क्वेश्चन, कैसे होगा सॉल्व, सारी चीजें। चलो रीड कर लेते हैं। A firm earned profit of पांच लाख, पांच लाख का एक फर्म ने प्रॉफिट अर्न किया है, मतलब क्या है ये, उसका एवरेज प्रॉफिट है, है ना, उसका ये एवरेज प्रॉफिट है। नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न दे के रखा है आपको दस परसेंट का, ठीक है भैया धन्यवाद। फिर है the value of total asset जिसमें goodwill इंक्लूड नहीं है। बहुत होशियार है ये लोग, है ना, इनने बिल्कुल सही दिया है हमें, क्योंकि goodwill को हम इंक्लूड नहीं करते, goodwill को एक्सक्लूड, एक्सक्लूड मतलब क्या, छोड़ना, इंक्लूड मतलब मिलाना, मतलब उसको लेके चलना, और एक्सक्लूड मतलब उसको हटा के चलना। तो goodwill तो हमें वैसे भी नहीं लेनी ना, और कौन से नहीं लेने, फटाफट कमेंट्स में लिख के बताओ कौन से वो तीन असेट है जो हम नहीं लेते हैं, कौन कौन से, goodwill, फिक्टिशियस एसेट और नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट, ठीक है। तो भाई ये लोग बहुत चतुर हैं, टोटल एसेट दी है जिसमें goodwill नहीं है, चलो बहुत बढ़िया है। कितने हैं, और टोटल लाइबिलिटी भी दी है goodwill तक की, मतलब as on that date of goodwill, ठीक है। तो असेट और लाइबिलिटी दोनों दी है। असेट कितने हैं भाई देख लो, पचपन लाख रुपए के असेट है, है ना, और चौदह लाख रुपए की लाइबिलिटी है, ठीक है। फिफ्टी फाइव फिफ्टी फाइव लाख के असेट है और फोर्टीन लाख की लाइबिलिटी दी है। Calculate value of goodwill according to, आपको goodwill निकालना है किस मेथड के according, capitalisation of super profit method से as well as capitalisation of average profit method से। वाह शाबाश, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया है। क्यों है? क्योंकि दोनों ही मेथड से बोला है, कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट से भी करो और capitalisation of super profit method से करो। तो ये एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन मुझे लगा था जिसमें मैं आपको कंप्लीट चैप्टर रिवीजन में लाना मुझे बढ़िया लगा, क्योंकि भाई देखो एक क्वेश्चन में दोनों मेथड कवर हो रही है, मेरा तो फायदा ही है ना और आपका भी फायदा है, क्योंकि कंप्लीट चैप्टर रिवीजन है तो भाई जितनी ज्यादा मेथड हो सके उससे सॉल्व कराऊंगी मैं आपको, ठीक है। तो भाई देखो एक क्वेश्चन है मगर दोनों मेथड से सॉल्व करना है, तो चलो टाइम नहीं गवाओ, शुरू कर दो, है ना। चलो सबसे पहले क्या निकालना है, देखो एवरेज प्रॉफिट तो दिया है, क्या निकालना है, देखो कैपिटल एम्प्लॉयड निकालना या नेट असेट निकालना तो बात एक ही है, लेकिन यहाँ पे असेट और लाइबिलिटी दी है तो हम नेट असेट निकाल लेते हैं, ठीक है। तो चलो आ जाओ, इधर आ जाओ साइड में, क्या बोला है, नेट असेट निकाल लेते हैं। Net net assets is equals to, क्या फॉर्मूला होता है बच्चों जल्दी बताओ, नेट असेट्स मतलब असेट्स माइनस लाइबिलिटी, यही होता है क्या कि मैं गलत बता रही हूँ? यही होता है ना। चलो असेट कितने दिए हैं क्वेश्चन में आपको दिए हैं भाई पचपन, दो तीन चार पाँच, पचपन लाख रुपए के असेट है और चौदह लाख रुपए की लाइबिलिटी है, है ना। चौदह एक दो तीन चार पाँच, पाँच जीरो लगते हैं लाख में, है ना। तो चौदह लाख रुपए की लाइबिलिटी है। अब माइनस कर दो, कर दो फटाक से माइनस, बताओ माइनस करोगे तो कितने के आ जाएंगे आपके पास कैपिटल एम्प्लॉयड, बताओ। दोनों को माइनस करना है, कितने आएंगे? फोर्टी वन लाख, है ना, फोर्टी वन ही आ रहा है, फोर्टी वन एक दो तीन चार पाँच, फोर्टी वन लाख रुपीस के नेट असेट्स आ गए, ठीक है। चलो नेट असेट्स तो निकाल लिए, अब अगली कहानी कहाँ पहुंचेगी? अगली चीज, क्योंकि देखो सबसे पहले मेथड कौन सी है, कौन सी मेथड लेके चले? पहले इनने बोला है सुपर प्रॉफिट मेथड से करना है, तो ठीक है। सुपर प्रॉफिट में सबसे पहले हमें क्या चाहिए? देखो सुपर प्रॉफिट मेथड से करना है मतलब हमें सुपर प्रॉफिट चाहिए, है ना, सुपर प्रॉफिट चाहिए। और सुपर प्रॉफिट को निकालने के लिए दो चीजें चाहिए, एवरेज प्रॉफिट और नॉर्मल प्रॉफिट। एवरेज प्रॉफिट तो बढ़िया से दे के रखा है, नॉर्मल नहीं दिया, तो चलो नॉर्मल निकाल लेते हैं, है ना, समझ गए ना। क्योंकि मेथड क्या है, कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट मेथड है, हमें सुपर प्रॉफिट चाहिए। सुपर प्रॉफिट के लिए एवरेज प्रॉफिट और नॉर्मल प्रॉफिट चाहिए। एवरेज तो दिया है तो नॉर्मल निकाल लो, तभी तो आएगा सुपर प्रॉफिट, ठीक है। तो आओ आ जाओ, नॉर्मल प्रॉफिट निकाल लो जल्दी से। नॉर्मल प्रॉफिट, भाई बार बार कहती हूँ, आज फिर बोलूंगी, हर क्वेश्चन में फॉर्मूला लिखा करो, आदत डाल लो, हर क्वेश्चन में फॉर्मूला लिखा करो, ठीक है, तभी प्रैक्टिस में आएगा। हर क्वेश्चन में लिखोगे ना तभी प्रैक्टिस में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। एग्जाम में फॉर्मूले भूल जाओगे, फिर दिक्कत आएगी। और मैं नहीं चाहती ये छोटे छोटे इजी इजी से क्वेश्चंस के चक्कर में आपके मार्क्स कटे, है ना। तो बिल्कुल रिस्क मत लो, हर क्वेश्चन में लिखा करो फॉर्मूला, ताकि क्या हो धीरे धीरे जब जितनी क्वेश्चन करोगे उतने ही बार फॉर्मूला लिखोगे ना तो बढ़िया से माइंड में सेट हो जाएंगे, ठीक है ना। तो नॉर्मल प्रॉफिट का क्या फॉर्मूला है फटाक से कमेंट्स में बताओ, फटाफट लिख के आपको कमेंट्स में बताना है कि नॉर्मल प्रॉफिट का क्या फॉर्मूला होता है, बताइए। फिर मैं तो बताऊंगी ही सही, पर आप भी बताइए जल्दी से, सब बच्चे कमेंट्स में लिख दो कि नॉर्मल प्रॉफिट को कैसे निकालते हैं, जल्दी जल्दी फटाक से लिखो सभी लोग, जब तक मैं यहाँ लिख रही हूँ फॉर्मूला। मेरा मत देखना, ठीक है, आप अपना काम करो, आप फटाक से कमेंट्स में लिखो क्या होता है फॉर्मूला। दिख रहा है क्या सबको मेरा? मेरा देख के ही लिखोगे, है ना। क्या होता है? Capital employed into normal rate of return divided by hundred, ठीक है, लिख दिया कमेंट्स में। भाई ये मेरा देख के नहीं लिखा हो तो अच्छी बात है यार। चलो तो कैपिटल एम्प्लॉयड अभी निकाली, कितनी आई थी भाई? फोर्टी वन लाख रुपीज आई थी, ठीक है। फोर्टी वन एक दो तीन चार पाँच into normal rate of return question में कितना दिया है? दस परसेंट दिया है, ठीक है भैया धन्यवाद। दस अपॉन हंड्रेड, सॉल्व कर दो, सॉल्व कर दो बिना सोचे समझे फटाफट। ये उड़ा दो, जीरो से जीरो सब उड़ जाएंगे, सारे तो नहीं पर ये कुछ जीरो बच रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आंसर भी तो लाना है। कितना आएगा? सब उड़ा दोगे तो आंसर ही नहीं आएगा, तो आंसर कितना आ रहा है? फोर लैख टेन थाउजेंड आपका आंसर आ रहा है। तो फोर लैख टेन थाउजेंड क्या आ गया ये? ये है ना फोर लैख, हाँ टेन थाउजेंड क्या आ गया? नॉर्मल प्रॉफिट आ गया four lakh ten thousand. Clear? कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या? तो फोर लैख टेन थाउजेंड हमारा नॉर्मल प्रॉफिट आ गया। अब देखो नॉर्मल भी आ गया, एवरेज क्वेश्चन में गिवन है, तो अब क्या निकल जाएगा? अब क्या निकाल लेंगे हम? बड़े आराम से निकाल लेंगे हमारा सुपर प्रॉफिट, है ना, सुपर डुपर प्रॉफिट। चलो सुपर डुपर प्रॉफिट हमारा कितना आ जाएगा? पहले तो फॉर्मूला लिखेंगे, पहले फॉर्मूला लिखो। क्या होता है इसका फॉर्मूला बताओ मुझे कमेंट्स में, आपको फटाफट लिख के बताना है कि जो सुपर प्रॉफिट होता है उसका क्या फॉर्मूला होता है। Average profit minus normal profit. तो एवरेज तो क्वेश्चन में गिवन है भाई, कितना है? पांच लाख रुपए एवरेज आपको दे के रखा है, तो लगा दो क्वेश्चन में कितना, पांच लाख माइनस नॉर्मल अभी निकाला जस्ट अभी कितना आया था, फोर लाख टेन थाउजेंड। ये देखो फोर लाख टेन थाउजेंड अभी निकाला, तो भाई क्वेश्चन में लगा दो फोर लाख टेन थाउजेंड। चलो अब माइनस कर दो, माइनस कर दो दोनों को और मुझे बताओ कितना आएगा। दोनों को माइनस करने पे हमारा कितना आंसर बन रहा है, नाइन्टी थाउजेंड। ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी? भाई नब्बे हजार क्या आ गया, सुपर प्रॉफिट आ गया। क्लियर, सुपर प्रॉफिट आ गया। लेकिन अभी goodwill नहीं आई है, अब goodwill आएगी। तो goodwill के फॉर्मूले में हम क्या लगाते हैं, goodwill का फॉर्मूला कौन सी मेथड से कर रहे हैं, देखो कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट से कर रहे हैं। सुपर, सिर्फ सुपर प्रॉफिट मेथड नहीं है, सुपर प्रॉफिट में तो क्या करना होता है, कुछ नहीं, super profit into year purchase करते हैं, लेकिन यहाँ मेथड है आपकी कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट। ठीक है, कौन सी मेथड है आपकी, कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट। तो इसका क्या फॉर्मूला होता है, देखो इसका फॉर्मूला होता है आपका, अभी मैंने बताया, क्या बताया था, याद है सभी को? Goodwill is equals to क्या लेना होता है सबसे पहले, super profit, super profit into hundred divide by normal rate of return. Clear? ठीक है, यही फॉर्मूला होता है आपको। इसी फॉर्मूले से हम क्या निकालते हैं, हमारा goodwill, ये। ठीक है, अब देखो सुपर प्रॉफिट तो हमने अभी कैलकुलेट कर ही लिया, कितना निकाला सुपर प्रॉफिट, ये देखो नब्बे हजार, तो क्वेश्चन में लगा दो ninety thousand into hundred divide by normal rate of return, मेरे ख्याल से दस है ना, हाँ नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न आपका दस है, इसको लगा दो फॉर्मूले में। अब कर दो इसको कैलकुलेट, तो ये जीरो से जीरो कैंसिल, आपका आंसर कितना आ जाएगा, nine lakh rupees. Nine lakh rupees नहीं है ये आपका, नाइन लाख जो है goodwill है, है ना। नाइन लाख क्या आ गई आपकी, goodwill आ गई। goodwill का जो अमाउंट है आपका nine lakh rupees, sorry nine lakh आ गया। ठीक है, क्लियर, कोई दिक्कत कोई समस्या, इजी था, बस सारा खेल आपका फॉर्मूले पे डिपेंड करता है। ये सारे फॉर्मूले पता है, सारी चीजें पता है, तो आराम से कर लोगे, कोई समस्या नहीं आएगी। ठीक है, चलो अब स्क्रीनशॉट ले लो इनका, शुरू कहाँ से किया था भाई हमने? यहाँ से ही किया था। चलो ले लो फटाक से इसका स्क्रीनशॉट। डन, ले लिया। चलो अब इसका ले लो। डन हो गया, ठीक है। समझ में आया कि नहीं आया क्वेश्चन? मजा आया सॉल्व करने में? ठीक है, अभी और प्रैक्टिस करेंगे, है ना, क्योंकि कंप्लीट चैप्टर रिवीजन है, जितनी ज्यादा से ज्यादा चीजें होंगी मैं आपको बता के जाऊंगी, है ना, बिना बताए नहीं जाऊंगी। तो चलो अभी और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ये यहाँ तक हमने समझ लिया है। अब जल्दी से लाइक शेयर कर दो फटाफट से, फिर अगले क्वेश्चन पे आ जाएंगे। फटाफट लाइक शेयर कर दो भाई। तीसरा क्वेश्चन हो गया है सॉल्व। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर पे। चलो भाई, बड़ा क्वेश्चन दिख रहा है, है ना, बहुत ही बड़ा क्वेश्चन दिख रहा है, पर जितना बड़ा होगा उतना करने में भी मजा आएगा। चलो तो लाइक शेयर हो गया ना, सबसे पहला काम लाइक शेयर हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर डाल लो और लाइक शेयर करके क्वेश्चन नंबर फोर डाल दो और सॉल्व करना चालू करो। फटाफट से रीड करो इसको और सॉल्व करना चालू करो भाई। ये जो जितना बड़ा क्वेश्चन है ना उतना ही करने में मजा आएगा। तो चलो रीड कर लेते हैं फटाक से, क्या लिखा है। From the following information calculate value of goodwill. ठीक है, आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दे के रखी है। अच्छा, इन्होंने इन्फॉर्मेशन भी दी है और मेथड्स भी बताई हैं आपको कौन कौन सी मेथड से। चलो बहुत बढ़िया, चार अलग अलग मेथड से निकालना है goodwill, है ना, चार अलग अलग मेथड से goodwill निकालना है। हर क्वेश्चन में अभी तक क्या देख रहे थे, एक मेथड, पिछले वाले में चलो दो मेथड, अब यहाँ तो चार मेथड से आपको goodwill निकालनी है। ठीक है, हम निकाल देंगे क्योंकि हमने पढ़ा है, है ना, हमने तो सब कुछ पढ़ा है, तो फिर घबराना क्यों। चलो अभी अभी सब निकल जाएगा। देखो सबसे पहले इंफॉर्मेशन क्या दी है, थ्री ईयर परचेज आपको लेना है और आपको goodwill निकालनी है, है ना। Three year purchase of average profit method से, एवरेज प्रॉफिट मेथड से आपको goodwill निकालनी है, आपको थ्री ईयर परचेज दिया है। फिर बोला है आपसे, देखो ये बोला है calculate value of goodwill of the firm, किस चीज से, three year purchase average profit से। फिर थ्री ईयर परचेज अगेन कौन सी मेथड से, सुपर प्रॉफिट मेथड से। फिर आपको बोला है ऑन द बेसिस ऑफ, अगली मेथड कौन सी बोली है, कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट से, ठीक है। फिर आपको बोला है on the basis of capitalisation of average profit, ठीक है भाई। चार मेथड पूछ ली इन्होंने और हमें चारों ही पता है, हमें चारों पता है, हमें चारों के फॉर्मूले भी पता है, कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है, सब अभी समाधान हो जाएगा, ठीक है। Average profit method, super profit method, method, capitalisation of super profit और कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट। चलो अब इन्फॉर्मेशन पढ़ लो, प्यारी प्यारी सी ये जो इन्फॉर्मेशन है ना, यही दिमाग खराब करेंगी हमारा, पर हम अभी सब सॉल्व कर देंगे। देखो पहले इंफॉर्मेशन दी है कि average capital employed is six lakh, आपको दे के रखा है। चलो बहुत अच्छी बात है कि जो कैपिटल एम्प्लॉयड है वो आपको कितना दे के रखा है, कैपिटल एम्प्लॉयड आपको सिक्स लाख रुपीस दे के रखा है, ठीक है। अब देखो अगली चीज, देखो अगली चीज क्या बोली है, net profit of the firm for the last three year. अब आपको तीन साल के अलग अलग प्रॉफिट दे के रखे हैं, कितने कितने दे के रखे हैं देखो, 2023 का प्रॉफिट है आपका दो लाख, 2023 का दो लाख है, 2022 का आपका एक लाख अस्सी हजार है और 2021 का है आपका एक लाख साठ हजार। तीन साल के अलग अलग प्रॉफिट दे के रखे, ठीक है।
फिर बोला है normal rate of return in similar business, normal rate of return आपका 10% है, ठीक है। ये इतनी लाइन का कोई मतलब नहीं है, हमें मात्र ये 10% से मतलब है, ठीक है। चलो then remuneration of 1 lakh to partner is to be taken as charge against profit, मतलब पार्टनर्स का रेम्यूनरेशन है ना, ये लोग क्या दे रहे हैं, पार्टनर्स को रेम्यूनरेशन भी दे रहे हैं। और मैंने आपको पार्ट 1 वाली क्लास में क्या बताया था कि जब हम एक्चुअल एवरेज प्रॉफिट निकालते हैं, क्योंकि हमें तो बिजनेस का क्या चाहिए, एक्चुअल वाला प्रॉफिट चाहिए भाई। नॉर्मली जो बिजनेस के बिजनेस की एक्टिविटी से जो प्रॉफिट कमा रहा है हमें तो वो प्रॉफिट चाहिए। तो ये जो रेम्यूनरेशन होता है इसको क्या करते हैं, उस प्रॉफिट में से माइनस करना पड़ता है, ठीक है। मैंने बताया है, यदि नहीं याद आ रहा है तो भाई पहले पार्ट 1 फिर से देख के आओ, फिर से देख के आओ। मैंने पार्ट 1 में आपको बहुत अच्छे से बताया था कि यदि पार्टनर को आप रेम्यूनरेशन दे रहे हो तो इसको प्रॉफिट में से हटाना पड़ता है, उसके बाद जो प्रॉफिट होता है वो आपका एक्चुअल प्रॉफिट होता है, फिर उस वाले प्रॉफिट पे आप एवरेज निकालते हो, ठीक है, समझ गए। तो आ जाओ, ये हो गई थी डी वाली इंफॉर्मेशन। अब ई वाली क्या बोल रही है, छोटी सी नीचे भी देके रखी है कि asset of the firm excluding goodwill, fictitious asset and non trade investment, है ना, इन तीनों को छोड़ के जो फर्म के असेट है, कितने हैं फर्म के जो असेट है इन तीनों, क्योंकि हम ये तीनों को नहीं इंक्लूड करते, तो इनको हटाने के बाद जो फर्म के असेट है वो है, देखो यहाँ दिए हैं 7 लाख, है ना, whereas partner capital is, और सभी पार्टनर्स की जो कैपिटल है, सभी जितने भी पार्टनर्स हैं सभी की टोटल कैपिटल है 6 लाख रुपीज, ठीक है। और जो लाइबिलिटीज हैं, फर्म की जो लाइबिलिटी है वो है 1 लाख रुपीस, समझ रहे हो, 1 लाख रुपए आपको क्या दे के रखी है लाइबिलिटी। तो भाई बहुत बढ़िया बढ़िया इन्फॉर्मेशन दी है इन्होंने, है ना। क्वेश्चन में आपको हर चीज बताई है, बस अब आपको क्या करना है, फटाफट से सॉल्व कर देना है, ठीक है। फटाफट से क्या करना है, सॉल्व करना है, क्योंकि हर चीज दी है। देखो असेट की वैल्यू, कैपिटल की वैल्यू और लाइबिलिटी की वैल्यू भी दी है, और इधर आप इनको, इन्होंने आपको कैपिटल एम्प्लॉयड भी दे के रखा है। तो डियर स्टूडेंट देखा जाए तो देखो कैपिटल एम्प्लॉयड 6 लाख है और सभी पार्टनर्स की कैपिटल भी 6 लाख है, मतलब बात बराबर है ना। मैंने क्या बोला था कि या तो कैपिटल एम्प्लॉयड ले लो या फिर सभी पार्टनर्स की टोटल पूरी कैपिटल ले लो। तो देखो ये भी 6 लाख है, ये भी 6 लाख है, मतलब दोनों की बात एक ही है, साबित हो गई वो बात जो मैंने आपको बताई, वो बात यहाँ साबित हो गई। अब दूसरी चीज और साबित कर देती हूँ कि देखो कैपिटल एम्प्लॉय भी 6 लाख है और मैंने क्या बताया कैपिटल एम्प्लॉयड एक और चीज से निकलता है, मतलब नेट असेट, ठीक है। कैसे निकलता है आपका नेट असेट? नेट असेट जो कैसे होता है असेट माइनस लाइबिलिटी करके। तो यहाँ असेट कितने हैं बिजनेस के, ये देखो असेट है 7 लाख रुपए के और लाइबिलिटी है 1 लाख रुपए की। 7 लाख माइनस 1 लाख करते हो कितना आता है, 6 लाख, ठीक है, 6 लाख, 1 2 3 4 5, ये 6 लाख रुपए आपके नेट असेट आ गए। तो बात बराबर हो गई, नेट असेट भी 6 लाख है, कैपिटल एम्प्लॉयड भी 6 लाख है, समझ गए, अब तो कंफ्यूज नहीं हो गए। तो ये सभी चीज एक ही बात होती है, कैपिटल एम्प्लॉयड भी 6 लाख है, या फिर जो टोटल कैपिटल है सभी पार्टनर्स की वो भी छह लाख है, और यदि नेट असेट निकाल रहे हो तो सात लाख में से एक लाख माइनस करोगे तो भी छह लाख है। समझ गए? तो तीनों में सिक्स लाख की अमाउंट है, मतलब ये तीनों चीज एक ही है। क्लियर? बस मुझे ये डाउट आपके मन में यदि हो तो वो क्लियर करना था। समझ गए? कोई दिक्कत कोई परेशानी? चलो अब आ जाओ क्वेश्चन को सॉल्व करो। सबसे पहले मेथड उठा लो, कौन सी वाली? ये वाली उठा लेते हैं, एवरेज प्रॉफिट है ना, इसको उठा लेते हैं सबसे पहले। इसको सॉल्व करने के लिए पहले हमें क्या करना पड़ेगा, एवरेज प्रॉफिट निकालना पड़ेगा। और एवरेज प्रॉफिट या मैं जो बोलूं कि नॉर्मल या एक्चुअल एवरेज प्रॉफिट वो कैसे निकलेगा, क्योंकि देखो तीन वर्ष की बात हो रही है ना, थ्री इयर्स की बात हो रही है, और तीनों साल का आपको प्रॉफिट तो दिया है, लेकिन इसमें एडजस्टमेंट होगा। किस चीज का होगा ये देखो, रेम्यूनरेशन का एडजस्टमेंट होगा, क्योंकि ये रेम्यूनरेशन माइनस होता है ना। तो अब भाई ये जो रेम्यूनरेशन है इसमें कुछ दिया तो नहीं है कि एक ही साल का है या दो साल का है, तो मतलब क्या है कि तीनों ही साल का है। तो आप क्या करो, देखो क्वेश्चन में क्या दिया, देखो remuneration of one lakh to partner is to be taken as charge against profit. अब कितने साल का है वो आपको नहीं दिया, तो अब आप क्या मानोगे कि भाई ये तीनों ही साल का रहेगा, तो तीनों साल के प्रॉफिट में से ये रेम्यूनरेशन माइनस कर दो तो आपका आ जाएगा एक्चुअल प्रॉफिट। चलो कैसे करना है, क्या क्या हेडिंग डालेंगे हम, एक्चुअल एवरेज प्रॉफिट आफ्टर, रुको, आफ्टर एडजस्टमेंट, और एडजस्टमेंट भी कौन सा वाला है, रेम्यूनरेशन है ना, पार्टनर्स रेम्यूनरेशन की बात हो रही है। तो तीन साल हैं, कौन कौन से हैं भाई, 2021, 2022 और 2023। अब इनके प्रॉफिट कितने कितने हैं, कितना कितना प्रॉफिट है, आ जाओ एक बारी क्वेश्चन में। 2021 का है एक लाख साठ, फिर एक लाख अस्सी और है दो लाख, ठीक है, एक लाख साठ, एक लाख अस्सी और दो लाख, ये है प्रॉफिट। हमें क्या करना है, ये प्रॉफिट में से रेम्यूनरेशन को हटाना पड़ेगा, तभी क्या आएगा हमारा एक्चुअल वाला प्रॉफिट। तो रेम्यूनरेशन कितना दिया है, देखो क्वेश्चन में रेम्यूनरेशन कितना है, तो रेम्यूनरेशन है हमारा एक लाख, ये देखो ये दे के रखा है ना वन लाख, बढ़िया से सजा के रखा है एक लाख रुपए, ठीक है। तो अब इस रेम्यूनरेशन को तीनों ही साल के प्रॉफिट में से हटा दो, बाय बाय कर दो, माइनस कर दो, है ना, वन एक दो तीन चार पाँच, ये हो गया एक लाख, ये हो गया एक लाख और ये एक लाख, ठीक है। हमने क्या किया, माइनस कर दिया, कर दो पहले जरा अभी माइनस, कितना हुआ देखो एक लाख साठ में से एक लाख हटाओगे तो कितना बचेगा, साठ हजार।
इसमें एक अस्सी हजार बचेगा और इसमें आपका वन लाख। क्लियर, कहानी समझ आ गई, ठीक है। तो ये अब आ गया क्या हमारा एक्चुअल वाला प्रॉफिट, एक्चुअल एवरेज प्रॉफिट ये आ गया। अब इसका क्या निकाल लो, एवरेज निकाल लो, है ना। पहली मेथड लेके चल रहे हैं, पहला पॉइंट है आपका एवरेज प्रॉफिट मेथड से निकालना है। तो पहला ले लो भाई केस नंबर वन लिख दो यहाँ पे, चलो ऊपर से ही लिखो क्योंकि, चलो case number one, case number one चल रहा है अभी भाई, बहुत सीरियस केस है अभी हमारा, बहुत सीरियस है। अभी चार केस करना है ना, बहुत प्रेशर है, चारों केस को हैंडल करना है, एक, एक आध की बात नहीं है, है ना। तो आ जाओ फटाक से एवरेज प्रॉफिट निकालो, आ जाओ। एवरेज प्रॉफिट कैसे निकलता है पता है ना आपको, एवरेज निकालना तो आता ही है, मैथ्स में स्टैटिस्टिक्स में बहुत जगह निकाला होगा, एवरेज मीन निकाला होगा। तो कुछ नहीं करना है, तीनों वर्ष के प्रॉफिट को ऐड कर दो, divide by number of years. तो कितने हैं तीनों वर्ष के प्रॉफिट कितने दिए, देखो साठ हजार प्लस अस्सी हजार प्लस एक लाख, एक दो तीन चार पाँच, एक lakh divide by total number कितने हैं भाई। ये लाइन उधर ऐसी क्यों हो गई, हाँ चलो मैं अब सीधी लाइन खींचूंगी, देखो एकदम सीधी आएगी, ये देखो आई है ना जादू मेरे हाथों में, मानते हो कि नहीं मानते। चलो टोटल ईयर तीन है, है ना, एक दो तीन डिवाइड बाय थ्री कर दो, सॉल्व कर दो, अब फटाफट से सॉल्व करना है भाई, आंसर आने चाहिए फटाफट से सभी के और सही आने चाहिए, है ना। चलो कितने आ रहे हैं बताओ, सबको ऐड कर रहे हो तो भाई दो लाख चालीस हजार आ रहा है, है ना, दो लाख चालीस हजार डिवाइड बाय थ्री। चलो डिवाइड कर दो, थ्री के टेबल में ट्वेंटी फोर कितने बार में आता है बता दो, कितने बार में आता है, एट में, है ना, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, तो ये आ गया क्या एट, एटी थाउजेंड, ज्यादा लिख दिया क्या एक जीरो, चलो अस्सी हजार है ना। तो अस्सी हजार हमारा क्या आ गया, अस्सी हजार हमारा एवरेज प्रॉफिट आ गया, है ना, एवरेज सॉरी हाँ एवरेज प्रॉफिट हमारा अस्सी अस्सी हजार आ गया, एवरेज प्रॉफिट अस्सी हजार आ गया। अब लगा दो goodwill के फॉर्मूले में, आ जाओ अगली स्लाइड पे आ जाओ और goodwill का फॉर्मूला बता दो, क्योंकि एवरेज प्रॉफिट से करना है तो goodwill का फॉर्मूला क्या होता है एवरेज प्रॉफिट मेथड में, goodwill is equals to average profit into year purchase. Average profit मैंने अभी निकाला, हम लोगों ने मिलके निकाला, कितना आया था, अस्सी हजार आया था मैडम। चलो अस्सी हजार इंटू ईयर परचेज क्वेश्चन में दिया है, कितना दिया है भाई, थ्री ईयर परचेज, तीन दिया है तो कर दो भैया, लिख दो थ्री और कर दो जरा मल्टीप्लाई। चलो मल्टीप्लाई करो, एट थ्री जा कितना होता है बता दो मुझे, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, तो कितना हो गया दो लाख चालीस हजार। क्या आ गया? goodwill आ गई। पहली मेथड से, एवरेज प्रॉफिट मेथड से goodwill आ गई। पहला केस सॉल्व, बधाई हो। अब दूसरा केस आ जाओ, दूसरा केस में आ जाओ, केस नंबर टू, ठीक है, केस दूसरा। चलो केस दूसरा क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, थ्री ईयर परचेज लेना है सुपर प्रॉफिट से। सुपर प्रॉफिट की बात आ गई है, सुपर प्रॉफिट की बात आई है, तो क्या होगा अब इसमें देखो, एवरेज प्रॉफिट दिया है क्या, एवरेज प्रॉफिट तो निकाल लिया हमने, है ना, एवरेज प्रॉफिट भी है, और जो नॉर्मल प्रॉफिट है भाई यहाँ पे वो निकालना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि जो आपकी सुपर प्रॉफिट मेथड होती है ना, इसमें हमें दो चीज चाहिए। क्या क्या चाहिए देखो, ये आपकी जो है ना सुपर प्रॉफिट मेथड में सुपर प्रॉफिट निकालना पड़ेगा। सुपर प्रॉफिट मेथड में पहले सुपर प्रॉफिट चाहिए। सुपर प्रॉफिट के लिए दो चीजें चाहिए, एक एवरेज प्रॉफिट, एक नॉर्मल प्रॉफिट। एवरेज तो निकाल लिया, अभी निकाला एवरेज प्रॉफिट तो वही का वही ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, वही ले लेना। लेकिन अब नॉर्मल प्रॉफिट निकालना पड़ेगा, तो आ जाओ यहाँ पहले नॉर्मल प्रॉफिट निकालो। केस नंबर दो में पहले नॉर्मल प्रॉफिट निकाल लो। नॉर्मल प्रॉफिट का फॉर्मूला क्या होता है मुझे जल्दी से बता दो। Normal profit is equals to capital employed, C A P I T A L, capital capital employed into, into क्या होता है, ईयर परचेज, सॉरी क्या लिख रही हूं मैं, capital employed into number normal rate of return, normal rate of return divide by hundred, ठीक है, ये होता है फॉर्मूला नॉर्मल प्रॉफिट का। तो कैपिटल एम्प्लॉयड हमें क्वेश्चन में देके रखी है, देखो कैपिटल एम्प्लॉयड छह लाख देके रखी है, या नेट एसेट्स भी निकालेंगे तो बात एक ही है। टोटल कितना है capital employed, six lakh into normal rate of return भी क्वेश्चन में हमको दस परसेंट दिया है, ये देखो दस परसेंट दिया है तो लगा दो क्वेश्चन में दस डिवाइड बाय हंड्रेड, ठीक है, डिवाइड बाय हंड्रेड कर दो। अब इसको सॉल्व कर दो, ये काटा पीटी हो जाएगी, इधर से ये उड़ जाएगा, तो कितना बचेगा साठ हजार। साठ हजार क्या आ गया भाई, नॉर्मल प्रॉफिट आ गया, कोई दिक्कत कोई परेशानी, साठ हजार नॉर्मल प्रॉफिट आ गया, ठीक है। अब समस्या हो गई सॉल्व, अब एवरेज भी है नॉर्मल भी है, तो अब क्या करेंगे, इसके आगे से कंटिन्यू कर रही हूँ, है ना, इसके आगे से कंटिन्यू कर रही हूँ और बता रही हूँ कि goodwill सुपर प्रॉफिट मेथड से यदि goodwill निकालना है तो जो फॉर्मूला होता है वो आपसे, अच्छा एक मिनट, पहले आप ये नहीं करोगे, पहले तो भाई वो निकालना पड़ेगा क्या, सुपर प्रॉफिट पहले निकालना पड़ेगा, सुपर प्रॉफिट। तो सुपर प्रॉफिट का क्या फॉर्मूला है बता दो, average profit minus normal profit, क्या यही है? एवरेज प्रॉफिट अभी निकाला क्वेश्चन में, कितना आया था एवरेज प्रॉफिट, हमने ये निकाला एवरेज प्रॉफिट अस्सी हजार और नॉर्मल प्रॉफिट साठ हजार, ठीक है भैया। एवरेज प्रॉफिट अस्सी हजार और नॉर्मल प्रॉफिट साठ हजार, दोनों को हमने बढ़िया से माइनस कर दिया तो कितना आ गया, बीस हजार हमारा सुपर प्रॉफिट आ गया। अब निकाल लेंगे क्या, goodwill.
अब निकालेंगे क्या, goodwill. तो goodwill is equals to formula क्या कहता है, goodwill is equals to super profit into year purchase, ये फॉर्मूला कहता है। सुपर प्रॉफिट कितना है, अभी निकाला बीस हजार, बीस हजार सुपर प्रॉफिट है, लगा दो क्वेश्चन में। इनटू ईयर परचेज कितना दिया है, देखो यहाँ अलग है, अच्छा ये भी थ्री है, ठीक है, three year purchase super profit दिया है, ठीक है, तो इंटू थ्री कर दो, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो आपका आंसर कितना आ गया साठ हजार। साठ हजार क्या आ गई, goodwill की वैल्यू आ गई। कौन सी मेथड से आ गई, सुपर वाली मेथड से, सुपर प्रॉफिट मेथड से आपकी goodwill की वैल्यू आ गई साठ हजार। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? दूसरा केस सॉल्व हो गया। अब आ जाओ तीसरे केस पे, अब आ जाओ तीसरे केस पे, अगली वाली स्लाइड पे चल देते हैं। केस नंबर थ्री उठा लेंगे। केस नंबर थ्री क्या बोल रहा है, चलो केस नंबर थ्री आपसे बोल रहा है कौन से बेसिस पे निकालना है, कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट पे निकालना है, है ना, कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट। तो सुपर प्रॉफिट तो पता ही है, सुपर प्रॉफिट तो हमने निकाल ही लिया है, तो डायरेक्टली आप फॉर्मूला लगा दो, डायरेक्टली क्या कर दो, फॉर्मूला लगा दो भाई। चलो goodwill डायरेक्टली फॉर्मूला लगा देंगे, goodwill is equals to क्या होता है, सुपर प्रॉफिट होता है, सुपर प्रॉफिट। अब इसमें सुपर प्रॉफिट मेथड नहीं है, capitalisation of super profit method है। तो फॉर्मूला क्या होता है goodwill का, super profit into hundred upon normal rate of return, यही होता है फॉर्मूला, ठीक है। अब ये सारी चीजें हमें पता ही हैं क्योंकि हमारे पास सुपर प्रॉफिट भी है और हमें बाकी सारी चीजें भी पता है, तो बस अब क्या करना है, फॉर्मूले में लगाना है। सुपर प्रॉफिट अभी निकाला, कितना आया था, सुपर प्रॉफिट बीस हजार आया था, ठीक है, लगा दो फॉर्मूले में बीस हजार into hundred divide by normal rate of return ten है, ठीक है, क्वेश्चन में दिया है, चाहो तो देख लो, ये है टेन, राइट। चलो सॉल्व कर दो, सॉल्व कर दो तो क्या आ जाएगा भाई, ये जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, आपका आंसर कितना आ जाएगा, two lakh, two lakh rupees goodwill की वैल्यू आ गई। तीसरे केस में कौन सी मेथड से, capitalisation of super profit method से goodwill आ गई आपकी दो लाख रुपए। अब आ जाओ केस नंबर फोर में, है ना, केस फोर। चलो केस फोर क्या बोल रहा है, आ जाओ। केस फोर कह रहा है आपसे on the basis of capitalisation of average profit. अगली मेथड बोल रही है कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट से आपको सॉल्व करना है, तो इसमें अब आपको क्या क्या निकालना पड़ेगा बताओ, इसमें आपको क्या क्या निकालना पड़ेगा, कैपिटलाइज वैल्यू निकालनी पड़ेगी, कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट बोला है, तो इसमें दो चीजें चाहिए goodwill के फॉर्मूले में। पहला क्या चाहिए आपको, capitalised value of the firm और नेट असेट, ठीक है। तो नेट असेट तो ये दिए हैं भैया बढ़िया से, नेट असेट ले लो या कैपिटल एम्प्लॉयड ले लो, बात एक ही है। लेकिन क्या निकालना पड़ेगा, capitalised value of the firm आपको पहले निकालनी पड़ेगी। तो आ जाओ यहीं पे निकाल लेते हैं, ठीक है। क्या निकालेंगे, Capitalised value of firm. क्या फॉर्मूला होता है इसका बताओ मुझे। जब हमें कैपिटलाइज्ड वैल्यू निकालनी है बिजनेस की या फर्म की तो क्या फॉर्मूला यूज करते हैं हम भाई? Average profit, average profit into hundred divide by normal rate of return. क्या यही फॉर्मूला लेते हैं? ठीक है, क्या यही फॉर्मूले की हेल्प से करते हैं, है ना? तो चलो एवरेज प्रॉफिट पता है, निकाल निकाल चुके हैं हम पहले ही, बहुत पहले ही निकाल लिया था। एवरेज प्रॉफिट कितना था? अस्सी हजार था शायद। ये देखो एवरेज प्रॉफिट अस्सी हजार है, ठीक है, लगा दो भाई फॉर्मूले में, यहाँ पे लगा दो एवरेज प्रॉफिट की वैल्यू, ये दिया है एवरेज प्रॉफिट, तो लगा दो कितना है, अस्सी हजार इंटू हंड्रेड है, और normal rate of return question में दस दे के रखा है तो लिख दो टेन। अब इसको सॉल्व कर दो, ये जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो आपका कितना आंसर आ रहा है, जीरो से जीरो कैंसिल, आपका आ गया एट लैक्स। कितना आ गया, एट, आठ लाख जो है आपकी goodwill की वैल्यू आ गई। अच्छा सॉरी, आठ लाख goodwill नहीं है, कैपिटलाइज्ड वैल्यू है, ठीक है। अभी तो भाई यही निकला हमारा, एट लाख आपकी capitalised value of the firm आ गई। अब निकालना क्या है, goodwill. अब निकालना है goodwill, तो आ जाओ goodwill कैसे निकालते हैं। goodwill यदि हम कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट से देखें तो goodwill का जो फॉर्मूला होता है वो कहता है कि भाई आपको क्या चाहिए, कैपिटलाइज्ड वैल्यू चाहिए फर्म की, माइनस क्या करेंगे इसमें, नेट असेट, यही फॉर्मूला होता है, माइनस नेट असेट। तो चलो दोनों चीजें पता है, है ना, नेट असेट भी पता है और कैपिटलाइज्ड वैल्यू भी पता है। अभी निकाली कैपिटलाइज्ड वैल्यू कितनी आई, एट लाख रुपीज आई, लगा दो क्वेश्चन में eight lakh rupees minus net asset कितने हैं, मैंने आपको बताया था कितने हैं नेट असेट, या तो सिक्स लाख मान लो या कैपिटल एम्प्लॉयड सिक्स लाख मान लो, बात एक ही है, ठीक है। डिजिट आपकी जो वैल्यू अमाउंट है वो एक ही है, that is six lakh rupees. चलो आ गया, माइनस कर दो, दोनों को माइनस कर दो, goodwill आ जाएगी कितनी, आठ लाख माइनस साठ लाख करोगे तो आ जाएगा दो लाख। क्या आ गया ये, goodwill आ गई, यही चाहिए थी। ये हो गया केस नंबर फोर सॉल्व। तो आपके दो चार पांच मिनट के अंदर अंदर चारों केस सॉल्व हो गए। सिंपल क्वेश्चन था, बात सिर्फ फॉर्मूले की, कॉन्सेप्ट की और आपकी स्पीड की है, और आपके फटाफट से ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अच्छा क्वेश्चन था, तीन या चार नंबर का क्वेश्चन रहता है एग्जाम में, ठीक है। क्लियर, सारी मेथड या आ, सारे केस से हमारी goodwill की वैल्यू आ गई। क्लियर, कोई दिक्कत कोई परेशानी, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। कहाँ से हमने शुरुआत करी थी, हमने शुरुआत करी थी यहाँ से। चलो स्क्रीनशॉट ले लो, डन। चलो अब इसके आगे का ले लो।
डन। अब इसके आगे केस नंबर, अच्छा ये केस टू है, ठीक है, फिर ये केस थ्री और केस फोर, डन। अब इसके बाद ये डन ले लिया, ठीक है, क्लियर हो गए, पूरा क्वेश्चन समझ में आ गया। क्वेश्चन नंबर फोर था, समझ में आ गया ना, बहुत इजी क्वेश्चन था, बस खेल आपका किसका था, सारे कॉन्सेप्ट का था और फॉर्मूले का था, ठीक है, समझ में आ गया। तो आज क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत मजा आया क्योंकि भाई कंप्लीट चैप्टर रिवीजन था, पार्ट टू था ये, तो मुझे मेरा ये था कि जितने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करा दूँ और जितने ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्सेप्ट समझा दूँ, है ना। तो इस क्वेश्चन में हमने चार अलग अलग मेथड सीख ली, इसके पहले क्वेश्चन में दो मेथड और सीखी थी, तो लाइकवाइज क्या हुआ, हमने एक ही क्वेश्चन में चार मेथड सीख ली, तो हो गया कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, सारी चीजें समझ में आ गई। और यदि अभी भी कोई डाउट है, कोई समस्या है, तो भाई कमेंट्स में पूछ लो, मैं आपका आंसर जरूर दूंगी, ठीक है। जो भी डाउट है, समस्या है अकाउंट से, क्वेश्चन से रिलेटेड, तो आप बिल्कुल पूछ सकते हो। आज हमारा ये कंप्लीट चैप्टर रिवीजन हो गया। I hope आप लोगों को पूरा चैप्टर समझ आया होगा, आपका ये चैप्टर रेडी हो गया होगा, ठीक है ना। तो चलो आज की क्लास को इतना ही रखते हैं, यहीं तक रखते हैं। अब अगली क्लास में मिलेंगे, अगले लेक्चर, अगले वीडियो में मिलेंगे अगली क्लास में। तो बस क्या करना है, हर डेली क्लासेस में आपको जुड़ना है यहीं पर Magnet Brains में, जो आपको प्रोवाइड करता है फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। यदि आप स्टूडेंट्स हैं इंग्लिश मीडियम के तो हम आपको कोर्सेज प्रोवाइड करते हैं केजी से लेकर class 12 तक के, और यदि आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं तो हम आपको क्लास सिक्स से लेकर class 12 तक के सारे कोर्स कंप्लीट कराते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में। भाई cbsE बोर्ड को तो कवर करते ही हैं, इसके साथ साथ अदर स्टेट बोर्ड के कोर्सेज को भी कवर करते हैं, जैसे कि Delhi, Bihar, UP, MP, Rajasthan board, Vedic maths और स्पोकन इंग्लिश के कोर्सेज भी हम आपको प्रोवाइड करते हैं। क्रैश कोर्स भी आपको रिवीजन के लिए प्रोवाइड किया जाता है। और किसी को भी यदि E-बुक्स या E-Notes का बेनिफिट लेना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं और उसका भी बेनिफिट ले सकते हैं। अब हमारे कोर्स कहाँ से देखें तो भाई यूट्यूब चैनल पे चले जाना, पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से आराम से आप हमारे कोर्स घर बैठे बैठे बढ़िया से देख सकते हो, या फिर मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, या फिर डायरेक्टली हमारी वेबसाइट पे जाकर भी आप हमारे कोर्स देख सकते हो। तो आपके पास तीन ऑप्शन है, तीन में से कहीं से भी आप हमारे कोर्सेज देख सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आज की अमेजिंग धमाकेदार जो हमारी क्लास थी, जिसमें हमने क्या किया, एक बार में पूरा चैप्टर समझ लिया और क्वेश्चन भी समझे, सिर्फ चैप्टर के कॉन्सेप्ट ही नहीं, उसके क्वेश्चंस भी देखे, वो भी बहुत सारे देखे, ठीक है। तो क्लास को लाइक शेयर करना तो बिल्कुल बनता है। अगली जो भी क्लास रहेगी भाई आ जाना, उपस्थित हो जाना, डेली क्लास में आ जाया करो, क्योंकि हम बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट को पढ़ते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अकाउंट्स है आपका इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, डेली क्लास में आ जाया करो, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूला करो। और यदि other social media platform use करते हो जैसे कि YouTube, Facebook, Insta, WhatsApp, Twitter, Telegram, तो भाई यहाँ भी फॉलो कर देना हमें, यहाँ से, यहाँ से भी आप हमसे जुड़ सकते हो, ठीक है। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Till that take care and keep learning.